हेलो बच्चा पार्टी, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप सभी लोग? A very good morning to all of you. और आज अपन शुरू करने वाले हैं चैप्टर, सॉरी Geometrical Optics पढ़ रहे हैं और आज जो उसमें पार्ट पढ़ने वाले हैं वो पढ़ने वाले हैं Lens। तो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, उसमें प्लेन मिरर और स्फेरिकल मिरर के केसेस आप देख चुके हैं। रिफ्रैक्शन के सारे केसेस इंक्लूडिंग प्रिज्म आप देख चुके हैं। अब आज के सेशन में अपन Lens पढ़ेंगे और इस चैप्टर को खत्म करेंगे। तो एक बहुत ही सुपर अमेजिंग सेशन के लिए आप सभी लोग रेडी हैं, तैयार हैं? जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सारे बताइए। सभी लोग रेडी हैं तो शुरुआत करते हैं अपने शानदार से सेशन की ऑन Lens। <clears throat> देखा जाए दोस्त, जल्दी ज्वाइन करिए सभी लोग। तो Lens शुरू करते हैं और सबसे पहले बात क्या करेंगे, किसकी करेंगे, Lens मेकर्स फॉर्मूला की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे, Lens मेकर्स फॉर्मूला की बात करने वाले हैं। <clears throat> ये मान लीजिए क्या है, एक Lens है आपका और इसके सराउंडिंग में कुछ मीडियम रखा हुआ है। तो ये कोई Lens है दोस्त। इस Lens का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, लेट से म्यू एल है, मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू एम है। इस सरफेस की जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है, इस सरफेस की आर वन है और <clears throat> इसकी क्या है, रेडियस आर टू। तो Lens मेकर्स फॉर्मूला कहता है कि जो फोकल लेंथ आएगी इस Lens की, वो आएगी Mu of Lens upon mu of medium minus one. क्या कहता है बच्चा party? Mu of Lens upon mu of medium minus one into one upon R one minus one upon R two. One upon R one minus one upon R two. ये Lens मेकर्स फॉर्मूला के अनुसार फोकल लेंथ का फॉर्मूला। अगर आपका मीडियम सराउंडिंग क्या है, एयर है, ये क्या है, इन अ मीडियम, किसी भी मीडियम में अगर मैं बात करूँ तो, और अगर मैं इन एयर बात करूँ तो एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या हो जाएगा, म्यू ऑफ मीडियम क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। यही फोकल लेंथ जो हो जाएगी वो किस पे डिपेंड कर हो जाएगी, mu of Lens mu L minus one into one upon R one minus one upon R two. Mu of Lens minus one into one upon R one minus one upon R two. Comfortable है, क्लियर है? जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सारे बताइए। तो Lens मेकर्स फॉर्मूला आप सभी बच्चों को हंड्रेड परसेंट क्लियर है, समझ में आ गया क्या होता है। तो इसको अप्लाई करके अपन कुछ सवाल देखते हैं, कुछ क्वेश्चंस देखते हैं, कुछ प्रैक्टिस करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पार्ट पे ज्यादातर क्वेश्चन एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं। <clears throat> तो Lens मेकर्स फॉर्मूला के क्वेश्चन करने से पहले आप लोगों को साइन कन्वेंशन सीखना पड़ेगा अच्छे से दोस्त। क्या सीखना पड़ेगा दोस्त? साइन कन्वेंशन सीखना पड़ेगा। तो साइन कन्वेंशन क्या कहता है? ये मान लीजिए Lens है, जो Lens प्रिंस, ये जो पॉइंट होता है इसे कहते हैं ओ, ओ को कहते हैं ऑप्टिकल सेंटर। ये क्या होता है? Optical centre. और बाय साइन कन्वेंशन आप हमेशा क्या करोगे, इसे जीरो कॉमा जीरो चूज करोगे। इसे क्या करोगे, जीरो कॉमा जीरो। इसके इधर के कोई भी कोऑर्डिनेट्स होंगे तो नेगेटिव होंगे और इससे इधर के कोई भी कोऑर्डिनेट्स होंगे तो पॉजिटिव होंगे। I hope ये बात आप सबको पहले से ही पता है, इसमें कुछ भी नया नहीं है। मिरर के केस में भी अपन ने यही साइन कन्वेंशन फॉलो किया था। यहां तक सभी बच्चे शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट एक नंबर जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सारे बताइए, इस लेवल तक कंफर्टेबल है?
अगली बात, जो रेडियस ऑफ कर्वेचर लिखते हैं, देखो बच्चा पार्टी, कोई सरफेस अगर ये इस तरीके से कर्व्ड है, मतलब ये जिस स्फीयर का पार्ट है, ये जिस स्फीयर का पार्ट है, जो भी कर्वेचर दे रखी हो उससे उस कर्वेचर को लेते हुए एक स्फीयर बनाओ, उस स्फीयर का जो सेंटर आएगा, अगर वो सेंटर इस साइड आ रहा है तो ये रेडियस ऑफ कर्वेचर कैसी होगी, पॉजिटिव। लेकिन अगर इसके लिए साइन रखना है तो देखो कर्वेचर ऐसा है, इस कर्वेचर को एज्यूम करते हुए तुम एक स्फीयर एज्यूम बनाओ तो क्या कुछ ऐसा स्फीयर बनेगा। और अगर ये स्फीयर ऐसा बनना है तो इसका सेंटर यहाँ कहीं आए कर रहा होगा, सेंटर चूँकि ओरिजिन से इधर आ रहा है तो इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होगा, नेगेटिव। तो यहाँ से तुम्हें बाय साइन कन्वेंशन के हिसाब से ये आर वन है और ये are to है, तो साइन कन्वेंशन अगर फॉलो करते हो तो जो आर वन आ रहा है वो पॉजिटिव है, are to क्या है, नेगेटिव। आप जल्दी कर पाए इसलिए मैं कह देता हूँ, कोई भी कर्वेचर अगर इस तरीके के सी बन रहा है, सी ए बी सी डी वाला सी, ठीक है, तो उसका रेडियस ऑफ कर्वेचर आप क्या ट्रीट मानेंगे, पॉजिटिव। और वहीं कोई कर्वेचर इस तरीके से बन रही है, उल्टा सी, तो रेडियस ऑफ कर्वेचर नेगेटिव मानेंगे। तो आपको कर्वेचर चेक करनी पड़ेगी, ठीक है। कर्वेचर अगर एग्जैक्टली सी जैसा है, जैसे सी होता है ए बी सी डी वाला सी, सीधा सी है तो पॉजिटिव, उल्टा सी बन गया तो नेगेटिव हो जाएगा। क्लियर है? रेडियस ऑफ कर्वेचर में कब पॉजिटिव लोगे कब नेगेटिव लोगे, जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सारे बताइए। <clears throat> यहाँ तक सभी बच्चे शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट एक नंबर कंफर्टेबल है, क्लियर है, जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सर बताइए। चलो एक क्वेश्चन करते हैं इस पे बेस्ड। ये एक Lens है, ठीक है, जिसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो फाइव बाई थ्री है। मीडियम है यहाँ पे, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स थ्री बाई टू है। नहीं, फोर बाई थ्री है। इस सरफेस का रेडियस ऑफ कर्वेचर जो दे रखा है वो 60 सेंटीमीटर दे रखा है और इसका 40 सेंटीमीटर दे रखा है। तो आपको इसकी फोकल लेंथ निकाल के बतानी है। इस मिरर की क्या निकालनी है, फोकल लेंथ आप लोगों को निकालनी है। देखेंगे बच्चे सॉल्व किया जाए तो देखो सबसे पहले तुम्हें आर वन और are to की वैल्यू लिखनी पड़ेगी। देखो आर वन का कर्वेचर जो है वो सीधा सी बन रहा है, तो आर वन भी यहां पे क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया। यहां पे दोस्त अगले की बात करूं तो देखो इसका कर्वेचर भी एग्जैक्टली सीधा सी ही बन रहा है, तो यहां आर वन और are to दोनों ही क्या है बच्चा पार्टी, पॉजिटिव है। तो आर वन की वैल्यू प्लस का 60 लिखेंगे और are to की वैल्यू प्लस का 40 सेंटीमीटर लिखेंगे। ये बात समझ में आती है, ये बात आप सभी लोग को समझ में आती है कि यहां आर वन और are to दोनों ही पॉजिटिव होंगे। प्लीज से यस और नो। Are one की वैल्यू प्लस सिक्सटी होगी और are to की वैल्यू, are to की वैल्यू प्लस का 40 होगी। ये बात समझ में आती है सभी को। तो यहां से दोस्त अगर मैं वन अपॉन एफ की बात करूं तो mu of lens upon mu of medium minus one into one upon R one. R one कितना है 60 प्लस का minus one upon R two, R two भी कितना है प्लस का 40। दोनों विद साइन पुट करोगे क्या आ गया बच्चा पार्टी, पॉजिटिव आ गया। यहां तक कंफर्टेबल है। One by F is equal to lens का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पांच बटा तीन अपॉन चार बटा तीन माइनस वन, तो एलसीएम ले लोगे 60 और 40 का 120 आ जाएगा, यहां से 2 जा, यहां माइनस थ्री जा, तो वन अपॉन एफ ये कट जाएगा, five by four minus one करेंगे तो five minus four one by four, one by four into minus का वन बाय वन ट्वेंटी आ जाएगा। तो यहां से जो फोकल लेंथ आ जाएगी इन सेंटीमीटर वो आ जाएगी ट्वेल्व फोर जो फोर्टी एट माइनस का four eighty centimetre. Focal length जो सॉल्व करके निकल के आई वो कितनी आई दोस्त, कितनी आई, माइनस का फोर एट्टी सेंटीमीटर। यहां तक सभी लोग सहमत हैं। <clears throat> माइनस का वन बाय फोर्टी एट नहीं आएगा, वो माइनस का वन बाय फोर एट्टी आएगा, तो फोकल लेंथ हो जाएगी minus four eighty centimetre. Comfortable है।
कंफर्टेबल है दोस्तों? चलो अब अगला क्वेश्चन करते हैं। यहां पे आपको जो Lens दिया है वो लेट से ये दे दिया, इसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर 30 सेंटीमीटर, इसकी 40 सेंटीमीटर, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इसका जो है लेट से मैंने क्या लिख दिया फाइव बाई थ्री है, और इसका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है लेट से कितना कर दूं, थ्री बाई टू है लेट से। इसका आपको फोकल लेंथ निकालना है इस Lens का। तो अगेन आप देखेंगे सबसे पहले आर वन और are to की वैल्यू लिखेंगे। आर वन देखेंगे क्या सीधा सी बन रहा है, क्योंकि इसका सीधा एग्जैक्टली इस तरीके का कर्वेचर है तो इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होगा, पॉजिटिव। तो रेडियस ऑफ कर्वेचर ये आर वन की वैल्यू प्लस का थर्टी होगी। लेकिन वहीं अगर दोस्त मैं are to की बात करता हूं तो इसका देखो कर्वेचर ऐसा आ रहा, उल्टा सी बन रहा है। उल्टा सी जब भी बनेगा, देखो कर्वेचर कैसा है, जैसे सी उल्टा लिख दिया हो ना, अल्फाबेट ए बी सी डी वाला सी उल्टा लिख दिया, जब भी इस तरीके का कर्वेचर बनेगा रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या आएगा, नेगेटिव। मैग्नीट्यूड कितना है, थर्टी और फोर्टी नहीं लेते, इसको थोड़ा चेंज कर लो डेटा, थर्टी और ट्वेंटी लो। तो अगर ये ट्वेंटी सेंटीमीटर दे रखा है, लेकिन फॉर्मूले में जब अपन are to लिख रहे होंगे तो माइनस का ट्वेंटी सेंटीमीटर लिखेंगे। ये बात समझ में आ गई कि आर वन की वैल्यू प्लस का थर्टी होगी और are to की वैल्यू माइनस का ट्वेंटी होगी, ये बात सहमत है। सीधा सी बने, एबीसीडी में एक्चुअल में जो सी होता है वैसा सीधा सी बने तो प्लस आता है रेडियस कर्वेचर, और उल्टा सी बने तो रेडियस ऑफ कर्वेचर माइनस आता है। <clears throat> ठीक है, मीडियम मतलब सराउंडिंग का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपको प्लस, प्लस रिफ्रैक्टिव इंडेक्स तो पॉजिटिव ही होता है, थ्री बाई टू दे रखा है, और मी Lens जो है, Lens का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स खुद का फाइव बाई थ्री। सॉल्व कर लेते हैं। One upon F is equal to mu of Lens upon mu of medium minus one into one upon R one minus one. सारी वैल्यू पुट करेंगे। म्यू ऑफ Lens कितना है, five by three into mu of medium कितना है, थ्री बाई टू, टू पर चला जाएगा, minus one into one upon R one, R one कितना है थर्टी माइनस are to कितना है माइनस का ट्वेंटी। कंफर्टेबल है वैल्यू पुट करने में, ये दस हो जाएगा, नौ हो जाएगा, तो one by F is equal to ten by nine minus one, और ये थर्टी माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, थर्टी और ट्वेंटी का एलसीएम लोगे कितना आ जाएगा सिक्सटी, थ्री टू जा टू थ्री जा, ये आ जाएगा। तो यहां से सॉल्व करेंगे दोस्त, यहां से अगर आप सॉल्व करते हैं, इसको थोड़ा मैं एडजस्ट कर लेता हूं थोड़ा, हम्म। यहां से सॉल्व करते हैं दोस्त, तो one upon F is equal to ten by nine minus one करो तो टेन माइनस नाइन कितना हो जाएगा, वन बाय नाइन। तो दो प्लस तीन कितना हो जाएगा, पाँच, पाँच को बारह से काट, साठ से काट दोगे कितना आ जाएगा, बारह अपॉन बारह। तो फोकल लेंथ कितना आ जाएगा, पॉजिटिव का ट्वेल्व नाइन का कितना होता है, वन जीरो एट सेंटीमीटर। तो प्लस का one zero eight centimetre will be the correct choice for the given question. Comfortable है, क्लियर है, जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए सर। कंफर्टेबल है दोस्त, कंफर्टेबल है। चलो थोड़े बहुत एनालिटिकल सवाल और कर लेते हैं। हेडिंग लगाइए इफेक्ट ऑफ मीडियम। मीडियम का इफेक्ट देखेंगे क्या पड़ता है फोकल लेंथ पे। तो सबसे पहले इसको एक एग्जांपल से समझते हैं मीडियम का इफेक्ट क्या पड़ता है। यहां पे ये एक Lens है दोस्त, जिसका रेडियस ऑफ कर्वेचर इस सरफेस का थर्टी सेंटीमीटर है, इसका ट्वेंटी सेंटीमीटर है, और इसका खुद का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो कितना है, थ्री बाय टू है। सराउंडिंग में क्या है, एयर, एयर में, हवा में है ये Lens. तो इसका सबसे पहले फोकल लेंथ निकालते हैं। तो फोकल लेंथ का formula one upon mu of Lens minus one. जब एयर में होता है तो मीडियम है नहीं, तो mu of Lens minus one into one upon R one minus one upon R two लिखोगे दोस्त। इस केस से तुम्हें समझ में आता है कि चूंकि आर वन के लिए सीधा सी बन रहा है, मतलब ये पॉजिटिव होगा, लेकिन ये कर्वेचर उल्टा सी बना रही है इसलिए माइनस ट्वेंटी होगा। तो आर वन क्या हो जाएगा, प्लस का थर्टी हो जाएगा दोस्त। एंड are to कितना हो जाएगा बच्चा पार्टी, are to कितना हो जाएगा, माइनस का ट्वेंटी सेंटीमीटर हो जाएगा। यहां तक सब लोग सहमत है, क्लियर है, जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए सर।
चलो अब यहाँ पे अगर दोस्त मैं फोकल लेंथ की वैल्यू पुट करता हूँ तो one upon F is equal to three by two minus one, one upon R one कितना है thirty minus one upon R two कितना है माइनस का ट्वेंटी, माइनस माइनस पॉजिटिव हो जाएगा तो वन अपॉन एफ की value three by two minus one कर दोगे हाफ, और ये कितना आ जाएगा साठ, ये कितना आ जाएगा प्लस हो जाएगा तो टू प्लस थ्री फाइव, ये कट जाएगा ट्वेल्व, फोकल लेंथ की वैल्यू प्लस का ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर आ जाएगी, हाँ या ना। ये बात समझ में आ गई कि फोकल लेंथ कितना हो जाएगा प्लस का ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर आ रहा है, कब, जब एयर में। अब इसके बाद नेक्स्ट केस देखते हैं दोस्त। अब इसी Lens को मैंने क्या किया, वाटर में डाल देता हूँ। थ्री बाई टू है। अब यहाँ पे सराउंडिंग में क्या है, वाटर है। वाटर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना होता है, फोर बाई थ्री होता है। सेम Lens है, रेडियस ऑफ कर्वेचर सेम है, ये थर्टी सेंटीमीटर, ये ट्वेंटी सेंटीमीटर। अब अगेन अगर आप Lens मेकर्स फॉर्मूला लगाते हैं तो one upon F is equal to mu of Lens, direct value put कर देता हूँ थ्री बाई टू, और म्यू ऑफ मीडियम कितना है four by three minus one into one upon R one thirty है minus one upon R two कितना है माइनस टू, सब कुछ सेम रहा। इसको सॉल्व करोगे three by two nine by eight आ जाएगा, और ये सॉल्व करके कितना आ जाएगा वन बाई ट्वेल्व आ जाएगा, जैसे यहाँ पे आ रहा था। नाइन बाई एट माइनस वन करोगे तो कितना आ जाएगा वन बाई एट आ जाएगा, तो one upon F is equal to one by eight into one by तो बारह ट्वेल्व एट जो कितना होता है <clears throat> नाइन्टी सिक्स, तो फोकल लेंथ कितनी हो गई नाइन्टी सिक्स सेंटीमीटर। तो कुछ चमका दोस्त, मीडियम का इंपैक्ट क्या आ रहा है, अगर किसी Lens को आप एयर से उठा के किसी भी मीडियम में डालते हैं, बिकॉज एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मिनिमम होता है वन, उसके बाद कोई भी मीडियम है तो उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स तो वन से ज्यादा ही होगा। जब भी किसी मीडियम में आप किसी भी Lens को डालेंगे तो उसकी जो फोकल लेंथ होगी वो बढ़ेगी, उसकी फोकल लेंथ क्या होगी बढ़ेगी, उसकी फोकल लेंथ क्या होगी दोस्त बढ़ेगी। तो किसी भी मीडियम में डालने पे क्या होता है, सराउंडिंग मीडियम में डालने पे फोकल लेंथ इंक्रीज करती है, ये बात क्लियर है। लास्ट केस लेते हैं, लास्ट केस लेते हैं इफेक्ट ऑफ मीडियम के लिए।
ये वही Lens है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है बच्चा पार्टी इसका, सॉरी इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर 30, इसका 20 और यहाँ पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 2 है। लेकिन अब की बार सराउंडिंग में वाटर में ना लेके कोई ऑयल ले लिया जिस ऑयल का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ठीक ठाक है, कोई ऑयल या कोई लिक्विड ले लिया जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से भी ज्यादा है, मतलब लेट्स से इस ऑयल का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है मीडियम का फाइव बाय टू है, Lens के मीडियम से, Lens से ज्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का मीडियम आपने ले लिया। उस केस में क्या होगा देखते हैं। <clears throat> One upon F is equal to mu of Lens upon mu of medium minus one into one upon R one minus one upon R. तो यहाँ से one upon F is equal to mu of Lens कितना है three by two upon five by two minus one into one upon R one कितना है थर्टी, are to कितना है माइनस का ट्वेंटी। सॉल्व कर लेते हैं, दो और दो कट जाएगा, तीन बटा पाँच माइनस वन करोगे तो तीन बटा पाँच में से वन माइनस करोगे तो माइनस टू बटा पाँच आ जाएगा। और ये सॉल्व करके तो एक बटा बारह आना ही था, दो से काट दो के छः, फोकल लेंथ कितनी हो जाएगी माइनस का थर्टी सेंटीमीटर। फोकल लेंथ क्या हो जाएगी माइनस का थर्टी सेंटीमीटर हो जाएगी। मतलब समझो यहाँ पे फोकल लेंथ नेगेटिव में आ गई, मतलब नेचर ऑफ Lens बदल गया, पहले पॉजिटिव फोकल लेंथ थी, अब निगेटिव हो चुकी है। तो अब मैं अगर समराइज करूँ इफेक्ट ऑफ मीडियम को, इफेक्ट ऑफ मीडियम को समराइज करूँ यहाँ पे, तो समझना बच्चा पार्टी, दो पॉइंट निकल के आते हैं। पहला, if mu of Lens is greater than mu of medium, surrounding medium जो है, सराउंडिंग मीडियम जो है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स Lens के मटेरियल के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से कम है, या फिर Lens का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मीडियम के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से ज्यादा है, तो on emerging in such mediums focal length of Lens will increase. Focal length of Lens क्या होगा, इंक्रीज करेगा, लेकिन नेचर क्या रहेगा, सेम रहेगा। Nature of Lens will remain same. Lens के नेचर में कोई चेंज नहीं आएगा। अगर पॉजिटिव फोकल लेंथ थी तो पॉजिटिव ही रहेगा। अगर Lens as a convex Lens behave कर रहा था तो एज अ कॉन्वेक्स ही बिहेव करेगा, एज अ कनकेव नहीं। ठीक है, सेकंड केस आता है, वही जो Lens का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो मीडियम के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से कम है। Lens का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स किसी ऐसे मीडियम में डाल दिया जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स Lens के मटेरियल के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से भी ज्यादा था, तो क्या होगा? Nature of Lens will change. Lens का नेचर ही चेंज हो जाएगा दोस्त, Lens का नेचर ही चेंज हो जाएगा। मतलब अगर वहाँ पे आपका कॉन्वेक्स Lens पड़ा था, कॉन्वेक्स Lens अगर आपने इमर्स किया तो वो किसमें बदल जाएगा? कनकेव में। और वही अगर कनकेव Lens होता तो वो किसमें बदल जाता? कॉन्वेक्स में। वही अगर आपकी फोकल लेंथ पॉजिटिव थी तो वो किसमें बदल जाएगी? निगेटिव फोकल लेंथ। और वही अगर निगेटिव फोकल लेंथ थी तो वो क्या हो जाएगी? पॉजिटिव में बदल जाएगी। नेचर ही चेंज हो जाता है अगर सराउंडिंग मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या हो, Lens के मटेरियल से ज्यादा। ठीक है, मतलब खुद के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से कम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स वाले मटेरियल में डाला तो मैग्नीट्यूड ऑफ फोकल लेंथ बढ़ेगा, नेचर सेम रहेगा। लेकिन अपने से ज्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के किसी मटेरियल में डाल दिया तो क्या हो जाएगा बच्चा पार्टी, नेचर ही चेंज हो जाएगा। और अगर सेम में डालो, थर्ड केस भी चलो बता देता हूँ तुमको, इफ म्यू ऑफ Lens और म्यू ऑफ मीडियम अगर सेम हो जाए, Lens और मीडियम दोनों का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या हो जाए, सेम हो जाए, उस केस में क्या होता है, फोकल लेंथ इनफाइनाइट हो जाती है, मतलब वहाँ पे Lens गायब हो जाता है, Lens will vanish, light will travel undeviated. जो लाइट होगी वो ट्रेवल करेगी अनडेविएटेड, मतलब भाई समझो लाइट को थोड़ी ना मतलब पता है कि वहाँ पे Lens है या नहीं है। लाइट बेंडिंग किस वजह से एनकाउंटर कर रही है, लाइट बेंड जो हो रही है, रिफ्रैक्शन का जो प्रोसेस हो रहा है वो क्यों हो रहा है, क्योंकि उसे डिफरेंट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दिख रहा है। जैसे ही लाइट को डिफरेंट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मिलेगा तो वैसे ही वो बेंड होगी। अगर दोनों का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ही सेम हो गया तो लाइट के लिए दोनों मीडियम सेम हो गए, तो लाइट बिल्कुल भी अपने पाथ से डेविएट नहीं होगी, जैसी जा रही थी बिल्कुल सीधी वैसी चली जाएगी। और इस केस को कहते हैं फोकल लेंथ इनफाइनाइट हो गई।
बात समझ में आई? फिर से रिकॉल कर देता हूं मीडियम का। जब एयर में रखा था, एयर में मतलब कोई मीडियम का इन्फेक्ट नहीं लिया तो फोकल लेंथ क्या थी, पॉजिटिव थी, प्लस का ट्वेंटी। अब अपन ने वाटर जैसे किसी मीडियम में डाला तो अपन ने देखा पॉजिटिव तो आ रही है लेकिन प्लस का 96 आ रही है। मतलब क्या हो रहा है, नेचर जो पॉजिटिव, पहले फोकल लेंथ पॉजिटिव थी तो अभी भी पॉजिटिव, लेकिन मैग्नीट्यूड बढ़ गया, फोकल लेंथ बढ़ गई। तो वही लिख दिया, on increase, on immersing in such medium focal length of lens will increase, focal length increase हो जाएगी लेकिन nature of lens will remain same, nature क्या रहेगा, सेम। थर्ड केस में किसी ऑयल में डाला जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फाइव बाई टू है, देखोगे फाइव बाई टू क्या है, थ्री बाई टू से बड़ा है, मतलब ऐसे मीडियम में डाल दिया जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स Lens के मटेरियल से ज्यादा है। तो अपन ने सॉल्व किया तो देखो क्या आ गई, नेगेटिव आ गई फोकल लेंथ। जो पहले कभी एयर में पॉजिटिव हुआ करता था Lens, वो ऑयल में डालने, ऑयल ऐसे ऑयल में जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है, Lens से ज्यादा है, Lens से ज्यादा है, उसमें डालने पे नेगेटिव फोकल लेंथ आ गई। तो अपन ने देखा अगर मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स Lens से ज्यादा होगा तो नेचर चेंज हो जाएगा, कॉन्वेक्स Lens कनकेव में बदल जाएगा और कनकेव कन्वेक्स में बदल जाएगा। और अगर दोनों का मीडियम सेम हुआ तो Lens लाइट क्या होगी, अनडेविएटेड जाएगी, लाइट को पता ही नहीं चलेगा कि वहां पे Lens था भी, और कह देंगे कि फोकल लेंथ क्या हो चुका है, इनफाइनाइट हो चुका है। I hope यहां तक आप सभी लोग कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे। जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए सर। कंफर्टेबल है तो थम्स अप दे दो, फिर अपन आगे बढ़ते हैं दोस्त। कन्वेक्स Lens है, कन्वेक्स Lens इस तरीके का होता है, उसकी फोकल लेंथ दे रखी है टेन सेंटीमीटर, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दे रखा है, तो ये थ्री बाई टू दे रखा है, कुछ नहीं तो मतलब एयर में रखा होगा, ठीक है। Radius of curvature of one surface, एक सरफेस की रेडियस ऑफ कर्वेचर सेवन पॉइंट फाइव है, आर टू की वैल्यू आपको निकालनी है, फोकल लेंथ दे रखा है, सॉल्व कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, Lens मेकर्स फॉर्मूला लगाइए, काम हो जाएगा। तो one upon F is equal to mu of lens minus one into one upon R one minus one upon R. Air है तो एयर में मीडियम का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, वन, तो यहाँ वन से डिवाइड भी कर दूं तो कोई फर्क नहीं पड़ता, इसे directly mu of lens minus one. Focal length कितना है, टेन है, वैल्यू पुट कर दो, Lens का refractive index three by two minus one into one upon R one कितना है, one upon seven point five minus one upon R two. तो यहाँ से one upon ten is equal to three by two minus one करोगे हाफ हो जाएगा, और सेवन पॉइंट फाइव को दो बटा पंद्रह लिख सकता हूँ भाई, सेवन पॉइंट फाइव क्या पंद्रह बटा दो के बराबर है, तो पंद्रह बटा दो लिख दिया तो दो ऊपर चला जाएगा, minus one upon R two, दो से काट दोगे पाँच आ जाएगा, सॉल्व कर लेंगे तो एक बटा पाँच इज इक्वल टू दो बटा पंद्रह minus one upon R two आ जाएगा, तो वन अपॉन आर टू जो हो जाएगा दो बटा पंद्रह माइनस एक बटा पाँच हो जाएगा, that's is will be equal to यहाँ से पंद्रह एलसीएम आ जाएगा टू, ठीक है। यहाँ पे बात करेंगे तो क्या आ जाएगा बच्चा पार्टी, माइनस था तो माइनस का थ्री, तो वन अपॉन आर टू किसके बराबर आ गया, माइनस का वन बाय पंद्रह, तो आर टू जो आ जाएगा माइनस का पंद्रह सेंटीमीटर आ जाएगा। तो जो सेकंड सरफेस होगी उसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होगी, माइनस का पंद्रह सेंटीमीटर। यहाँ तक सभी लोग बढ़िया से सहमत हैं, क्लियर हैं, जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सारे बताइए। ऊ, ऊ, ऊ। माइनस आ रहा है, इसका मतलब समझ रहे हो है तो कॉन्वेक्स, लेकिन इसका एक्चुअल शेप जो होगा वो कुछ इस तरीके का होगा, जो इसका एक्चुअल शेप आएगा ना वो कुछ इस तरीके का आएगा, नहीं सही आएगा, ऐसा ही आएगा। माइनस आ रहा है मतलब देखो ये कर्वेचर उल्टा है, कर्वेचर उल्टा है मतलब रेडियस ऑफ इधर आएगा, इसलिए माइनस आना चाहिए, तो अपने आप माइनस आ रहा है, बिल्कुल सही, जैसा Lens बनाया है वैसा ही बनेगा, पॉजिटिव आ जाता तो वैसा बनता। यहां तक कंफर्टेबल है इस सवाल से, ये सवाल सभी से हुआ बढ़िया से, एक नंबर कतई जहर।
चलो, A plano convex lens is made of refractive index 1.5. The radius of curvature of curved surfaces, ठीक है, प्लेनो कॉन्वेक्स शब्द पे ध्यान देना, प्लेनो कॉन्वेक्स तो तुम्हें सबसे पहले Lens बनाना पड़ेगा जिसकी एक सरफेस तो प्लेन है और कॉन्वेक्स मतलब अगली सरफेस कैसी है, कॉन्वेक्स। तो एक सरफेस प्लेन और एक सरफेस कैसी है, कॉन्वेक्स। इस Lens का आपको फोकल लेंथ निकालना है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.6 है, कुछ नहीं दिया है मतलब एयर में रखा है। रेडियस ऑफ कर्वेचर एक सरफेस की 60 सेंटीमीटर है और जो प्लेन सरफेस होती है उसका नोन पता होना चाहिए, अंडरस्टूड है कि उसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या है, इनफाइनाइट। प्लेन है मतलब अपन कह सकते हैं इनफाइनाइट रेडियस का सर्किल है, इसलिए प्लेन हो गया। तो प्लेन सरफेस की रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या लेते हैं, इनफाइनाइट लेते हैं। तो अब यहाँ से one upon F is equal to mu of lens 1.6 minus one into one upon R one, R one की वैल्यू क्योंकि ये सीधा सी बनना है इसलिए प्लस का 60 माइनस वन अपॉन आर टू कितना है, इनफाइनाइट। तो ये वन बाई इन्फिनिटी तो क्या होता है, भारत में तो जीरो हो रहा है आजकल रेट। तो one by F is equal to one point six minus one करोगे तो जीरो पॉइंट सिक्स आ जाएगा इंटू वन बाई सिक्सटी आ जाएगा। काट दोगे ये कितना हो जाएगा 100, तो फोकल लेंथ आ जाएगा प्लस का 100 centimetre. That is option number 2 is the correct choice for the given question. I hope आप सभी लोग को क्वेश्चन समझ में आया होगा, कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे। जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए सर। अगेन प्लेनो कॉन्वेक्स Lens है, radius of curvature of the surface is 10 centimetre and focal length, focal length of lens is 30 centimetre. Then the refractive index of material of the lens is, आपको क्या पूछा है, refractive index of material of the lens will be. देखा जाए ये एक प्लेनो कॉन्वेक्स Lens है। Radius curvature of convex surface, इसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर 10 सेंटीमीटर है, ये प्लेन है तो इनफाइनाइट हो गया। फोकल लेंथ दे रखी है, आपसे म्यू पूछा है, तो 1 upon F is equal to mu minus one into one upon R one infinite हो जाएगा और आर टू कित-, वन अपॉन आर वन कितना है 10 और are to कितना है इनफाइनाइट हो जाएगा। फोकल लेंथ ऑफ Lens कितनी दे रखी है, 30 दे रखी है, 30 is equal to mu minus one into one by ten आ जाएगा सॉल्व करके, because ये टर्म तो जीरो हो गया, जीरो से जीरो काट देंगे ये खत्म हो जाएगा। तो यहाँ से one by three is equal to mu minus one आ रहा है, सॉल्व कर लेंगे तो म्यू की वैल्यू कितना आ जाएगी, one plus one by three आ जाएगा, that comes out to be four by three. तो यहाँ से म्यू की वैल्यू 1.33 आ गया, that is option number 3 is the correct choice for the given question. क्या इजी से भी आसान हो चुका है ये टॉपिक? क्या ये पार्ट आप सभी लोग को इजी से भी आसान लग रहा है? जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सर बताइए। ग्लास का कन्वेक्स Lens है 1.5, has a focal length 8 centimeter when placed in air. What will be the focal length of lens when it is immersed in water? जब ये वाटर में होगा तो इसका फोकल लेंथ क्या, ठीक है। तो ग्लास है जिसका कन्वेक्स Lens 1.5 है, ठीक है, फोकल लेंथ कितनी है, 8 सेंटीमीटर है when placed in air. तो एयर में इसकी focal length, what will be the focal length of lens when it is immersed in water. तो समझते हैं देखो कैसे करेंगे इस तरीके के सवाल करने के लिए। भाई एयर में है तो एयर में है तो इसका म्यू मीडियम कितना है इस वक्त 1 है, तो इस वक्त 1 अपॉन एफ की वैल्यू क्या लिख देंगे, mu of lens minus one into one upon R one minus one upon R two, because medium का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स तो 1 है। अब फोकल लेंथ इन एयर कितनी दे रखी है, वन अपॉन आठ, Lens का कितना है 1.5 minus one into one upon R one minus one upon R two. One point five minus one करोगे कितना आ जाएगा 0.5, मतलब हाफ।
तो one by eight is equal to one by two into one upon R one minus one upon R two, ये काट देंगे, ये कितना आ जाएगा चार। तो यहाँ से सॉल्व करके one upon R one minus one upon R two की वैल्यू वन बाय फोर निकाल। सबसे पहले इस तरीके से आपको one upon R one minus one upon R two की वैल्यू निकाल लेनी है फर्स्ट डेटा से। नंबर अब इसे वाटर में डाल दो और अगेन सेम फॉर्मूला लगा दो। आपने इसे वाटर में डाल दिया, ये 1.5 मतलब थ्री बाई टू है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स फोर बाई थ्री है। अब अगर मैं सॉल्व करता हूं तो one by F is equal to mu of lens that is three by two upon mu of water that is four by three minus one into one upon R one minus one upon R two ही तो आएगा फॉर्मूला। लेकिन अब की बार अपने पास one upon R one minus one upon R two की वैल्यू में पता है कितने है, वन बाय फोर। पुट कर देंगे one by F is equal to ये कितना आ जाएगा नाइन बाई एट माइनस वन, और इसकी टर्म की वैल्यू कितनी है वन बाय फोर, ये अभी निकाला था। नाइन माइनस एट करोगे कितना आ जाएगा वन, वन बाय एट, तो one by F is equal to one by eight into one by four आ जाएगा। तो फोकल लेंथ आ जाएगा और चके बत्तीस सेंटीमीटर। तो जैसे ही आप इसे पानी में डालेंगे तो इसकी फोकल लेंथ बढ़ जाएगी, जो कि पहले कितनी थी आठ थी, तो अब कितनी हो जाएगी बत्तीस हो जाएगी। समझ गए दोस्त सभी लोग? शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट एक नंबर जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, ठाड़े बताइए। अब बात करते हैं पावर ऑफ Lens की। तो पावर ऑफ Lens क्या होता है बच्चा पार्टी, वन अपॉन एफ। लेकिन जब भी वन अपॉन वाला फॉर्मूला यूज करते हैं तो फोकल लेंथ किसमें होती है, मीटर। और ऑब्वियस सी बात है फोकल लेंथ हमें क्वेश्चन में हमेशा सेंटीमीटर में दे रखी है, तो आप जो फॉर्मूला यूज करेंगे पावर का वो hundred upon focal length in centimetre use करेंगे। ठीक है, वन अपॉन एफ लिखते हैं, ठीक है, लेकिन जो वैल्यू आती है वो जो एग्जाम में फोकल लेंथ दे रखी है सेंटीमीटर में, इसलिए ये वाला फॉर्मूला ज्यादातर यूज करेंगे hundred upon focal length in centimetre. और इसकी जो यूनिट होती है वो क्या होती है, D, that is dioptre. Unit क्या होती है, यूनिट ऑफ पावर क्या होती है, डायोप्टर। रिप्रेजेंट करते हैं अल्फाबेट डी से, रिप्रेजेंट करते हैं अल्फाबेट प्लस के कैपिटल डी से, रिप्रेजेंट करते हैं अल्फाबेट कैपिटल डी से। ठीक है, तो यूनिट होती है पावर की dioptre, hundred upon focal length in centimetre power of Lens लिखते हैं। क्या पावर ऑफ Lens तक सभी लोग कंफर्टेबल हैं, क्लियर हैं? जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सर बताइए।
अब बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक है that is combination of Lens. कई ढेर सारे लेंसेज, थिन लेंसेज को चिपका के रख दिया, ठीक है, कांटेक्ट में, lenses are in contact, contact में है खूब ढेर सारे लेंसेज, इसकी फोकल लेंथ एफ वन, इसकी एफ टू, इसकी एफ थ्री और इसकी एफ। तो इस कंबाइंड का जो फोकल लेंथ होगा या पावर होगी पी इक्विवेलेंट ऑफ सिस्टम, इस पूरे लेंसेज को हटा के अगर एक इसका जो इक्विवेलेंट पावर आएगी वो P one plus P two plus P three up to P N. वही अगर मैं फोकल लेंथ के टर्म में बात करूं तो one upon F equivalent is equal to one upon F one plus one upon F two plus one upon F three up to one upon F N. Comfortable है? तो फोकल लेंथ का फॉर्मूला ये आ जाता है एंड पावर का फॉर्मूला ये आ जाता है। तो कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज, अगर खूब ढेर सारे लेंसेज आपने एक साथ जोड़ दिए तो क्या हो जाएगा, P equivalent P one plus P two plus P three up to P N, और वन अपॉन एफ इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, one upon F one plus one upon F two plus one upon F three up to one upon F N. Comfortable है, क्लियर है? जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सारे बताइए। दो कॉन्वेक्स लेंसेज है जिनकी फोकल लेंथ 20 सेंटीमीटर है और 25 सेंटीमीटर है, placed in contact with each other, then power of this combination is. एक चीज और, चूंकि मैं बाद में बताने वाला था लेकिन अभी बता देता हूं, कॉन्वेक्स Lens अगर कभी भी होगा तो उसकी फोकल लेंथ क्या होती है, पॉजिटिव होती है।
बाय कन्वेंशन, और कॉनकेव Lens जो होता है उसकी फोकल लेंथ क्या आती है, नेगेटिव आती है। कनकेव Lens की फोकल लेंथ नेगेटिव होती है, कॉन्वेक्स की पॉजिटिव होती है। कॉन्वेक्स Lens दिखने में ऐसा होता है और कनकेव Lens दिखने में कुछ ऐसा होता है। तो कॉन्वेक्स की फोकल लेंथ आप हमेशा पॉजिटिव लेंगे और बाय कन्वेंशन कनकेव की हमेशा क्या लेंगे, नेगेटिव। <clears throat> ठीक है, तो जो P equivalent होगा वो P1 plus P2 होगा। अब अगर बच्चा पार्टी में P1 की बात करूं तो 100 अपॉन 20 प्लस का 5 डायप्टर होगा, और P2 25 centimetre है तो P2 कितना हो जाएगा, 100 अपॉन प्लस का 25 that is equal to plus का 4 डायप्टर। तो P equivalent 5 plus 4 कितना हो जाएगा, 9 डायप्टर। तो इन दो लेंसेज को अगर कॉम्बिनेशन में रखोगे तो जो इक्विवेलेंट पावर आएगी वो क्या आएगी, प्लस का 9 डायप्टर आएगी। क्या यहाँ तक आप सभी लोग कंफर्टेबल है, क्लियर हैं? जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सर बताइए। नेक्स्ट पार्ट पे आते हैं। दो लेंसेज है जिनकी पावर इतनी है, are combined to form a compound lens, its focal length. तो पहले तो आप P equivalent निकाल लीजिए, वो कितना हो जाएगा, P1 plus P2 हो जाएगा, that is 2.5 plus minus का 3.75। तो सॉल्व करके जो P equivalent आ गया वो माइनस का 1.25 डायप्टर आ गया। और P equivalent क्या लिखते हैं, 100 upon focal length in centimetre लिखते हैं, because अपना आंसर सेंटीमीटर में ही आना है, क्वेश्चन में भी दे रखा है इन सेंटीमीटर, तो 100 upon focal length in centimetre वाला फॉर्मूला यूज करो। तो फोकल लेंथ जो आ जाएगी सेंटीमीटर वो कितनी आ जाएगी, 100 अपॉन माइनस का 1.25। प्यार मोहब्बत में हंड्रेड वन, 1.25 को प्यार मोहब्बत में फाइव बाय फोर लिखते हैं, 5 से काट दीजिए 20, 4 ऊपर चला जाएगा, माइनस का 80 centimetre will be the correct choice, that is option number 3। सभी लोग कर पा रहे हैं इस तरीके के सवाल, जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सारे बताइए। हम्म, अब देखते हैं, two three convex thin convex lenses of focal length 10 centimeter and 15 centimeter are separated by a distance of 10 centimeter. Then the focal length of combination is. तो देखो ये कॉम्बिनेशन है दोस्त, दो थिन कॉन्वेक्स लेंसेज हैं, ठीक है, जो किसी डिस्टेंस से सेपरेटेड है। इस चीज को भी यहीं पे मैं इंक्यूबेट कर दे रहा। समझना बच्चा पार्टी, अगर वही दो थिन लेंसेज किसी डी डिस्टेंस से सेपरेटेड है, इसका फोकल लेंथ F1, F2 और इन दोनों के बीच की जो सेपरेशन डिस्टेंस है डी है, तो यहाँ पे जो एफ इक्विवेलेंट का फॉर्मूला आता है वो आता है one upon F one plus one upon F two minus का डी जो डिस्टेंस है सेपरेशन की upon F one into F two. Comfortable है? तो वन अपॉन एफ इक्विवेलेंट का फॉर्मूला अगर कोई दो लेंसेज डी डिस्टेंस से सेपरेटेड है तो इस तरीके से आता है। अगर ये फॉर्मूला क्लियर है दोस्त तो अपन ये वाला सवाल करते हैं। लेंस कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस, फिर कटिंग आ जाएगा, फिर इमेज फॉर्मेशन आएगी, फिर एक्रोमेटिक कंडीशन आएगी। तो दोस्त इसकी फोकल लेंथ कॉन्वेक्स है तो इसकी फोकल लेंथ भी प्लस का 10 सेंटीमीटर और इसकी फोकल लेंथ प्लस का 15 सेंटीमीटर, बिकॉज दोनों कॉन्वेक्स हैं। कॉन्वेक्स हैं तो फोकल लेंथ पॉजिटिव आएगी। सेपरेटेड बाय डिस्टेंस डी की वैल्यू कितनी है, 10 सेंटीमीटर है। Focal length of the combination is, तो कॉम्बिनेशन की फोकल लेंथ पूछी है तो one upon F equivalent one upon F one plus one upon F two minus D times F one F two. Comfortable है?
ये डेढ़ सौ हो जाएगा, पंद्रह और दस का एलसीएम, ये टू पॉइंट फाइव हो जाएगा। तो यहाँ से सॉल्व करेंगे, वन अपॉन एफ इक्विवेलेंट जो आ रहा है two point five upon one fifty, zero से ज़ीरो कट गया, तो ये आ जाएगा टू पॉइंट फाइव माइनस, एलसीएम ले लोगे तो दस ऊपर आ जाएगा, तो माइनस टेन अपॉन डेढ़ सौ, तो ये कितना हो जाएगा माइनस का सेवन पॉइंट फाइव अपॉन डेढ़ सौ। तो वन अपॉन एफ इक्विवेलेंट जो आ जाएगा माइनस का सेवन पॉइंट फाइव की बात अगर मैं करता हूँ, मैं कुछ गलत कर रहा हूँ क्या? पंद्रह और दस का एलसीएम तीस ले लेते हैं ना, तीस, थ्री जा और ये टू जा, माइनस एक बटा पंद्रह। तो यहाँ से वन अपॉन एफ इक्विवेलेंट जो आ गया सॉल्व करके five by thirty, that is five by thirty minus one बटा पंद्रह। सॉल्व कर लोगे इन दोनों का एलसीएम भी तीस आएगा, फाइव माइनस टू, तो वन अपॉन एफ इक्विवेलेंट जो आ जाएगा वो थ्री बाय थर्टी, तो यहाँ से एफ इक्विवेलेंट जो आ जाएगा वो प्लस का टेन सेंटीमीटर आ जाएगा। That is option number three. Option number three that is plus का ten centimetre will the correct choice for the given question. I hope आप सभी लोग को सारी बातें समझ में आई होंगी। जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सारे बताइए। अब आता है next concept that is cutting of lens. क्या दोस्त, कटिंग ऑफ Lens.
तो देखो कटिंग ऑफ Lens में क्या है, सबसे पहली बात मान लो ये एक Lens है, इसको आप parallel to the principal axis, ये क्या है, इसकी प्रिंसिपल एक्सिस है, ये आपकी क्या है, प्रिंसिपल एक्सिस। तो फर्स्ट क्या है, on cutting parallel to principal axis, इस Lens को आपने पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस कई टुकड़े कर दिए, कई टुकड़े कर दिए, इसको 1 बोल दिया, इसको 2 बोल दिया, इसको 3 बोल दिया, इसको 4, एक 5, एक 6। किसी भी एक टुकड़े को उठा लीजिए। लेट्स से मैं टुकड़ा नंबर 5 उठा ले रहा हूं। भाई अगर इस ओरिजिनल लेंथ की फोकल लेंथ एफ नॉट थी, किसकी, ओरिजिनल लेंथ की, Lens की, तो किसी भी एक टुकड़े की जो फोकल लेंथ होगी इसकी भी फोकल लेंथ एफ नॉट होगी। मतलब क्या होता है, अगर parallel to the principal axis cut करते हो, focal length will not change. हर एक छोटे से टुकड़े की भी फोकल लेंथ क्या होगी, सेम होगी। Focal length of each part will be equal to original. जो ओरिजिनल Lens की फोकल लेंथ थी और हर एक पार्ट की फोकल लेंथ जो होगी सेम होगी। यहां तक सभी लोग कंफर्टेबल हैं कि Lens को parallel to principal axis cut करने से कुछ भी नहीं होता। <clears throat> Second part, on cutting perpendicular to principal axis. Principal axis के अगर परपेंडिकुलर आप कट मारेंगे इस Lens पे तो क्या-क्या घटनाएं होंगी, इस बात को देखते हैं।
ये आपका Lens है, इसके परपेंडिकुलरली आपने क्या किया, इसके perpendicularly on cutting perpendicular to principal axis, Lens के परपेंडिकुलर अगर आपने इसको काटा तो दो पार्ट बनेंगे। ये आपकी प्रिंसिपल एक्सिस है और आपने जो Lens को काटा वो इस पार्ट के साथ। या एक मिनट रुकना दोस्त, ये ओरिजिनल लेंथ है, इसकी फोकल लेंथ एफ नॉट है। अगर आपने इसको प्रिंसिपल एक्सिस की परपेंडिकुलर काट दिया, परपेंडिकुलर टू प्रिंसिपल एक्सिस अगर आपने इसको काटा, ये आपकी प्रिंसिपल एक्सिस थी, तो इस केस में ये जो दोनों लेंसेज बनेंगे इनकी फोकल लेंथ क्या होगी, डबल होगी ओरिजिनल की। अगर परपेंडिकुलर टू प्रिंसिपल एक्सिस काटते हो तो फोकल लेंथ डबल हो जाती है, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस काटते हो, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस काटते हो तो कोई चेंज नहीं आता, हर एक टुकड़े की फोकल लेंथ सेम रहती है। लेकिन परपेंडिकुलर टू प्रिंसिपल एक्सिस जब काट करते हैं तो हर एक इंडिविजुअल पार्ट की जो फोकल लेंथ मिलती है वो क्या मिल जाती है, डबल मिल जाती है। क्या मिल जाती है, डबल मिल जाती है। यहां तक कंफर्टेबल है। अब कटिंग हो गई, लेकिन तीसरा कंसेप्ट एक और रह जाता है। मान लो ये कोई Lens है, ठीक है, इसकी फोकल लेंथ क्या थी, एफ नॉट थी। अब आपने क्या किया, बीच में इसके कुछ टुकड़े करे और उनको ब्लैक पेंट कर दिया। समझना दोस्त, हम्म, ओरिजिनल की फोकल लेंथ एफ नॉट थी, आपने क्या किया, इसके कुछ टुकड़े, कुछ पार्ट पे ब्लैक पेंट कर दिया जेब्रा टाइप। तो जो इमेज बनेगी यहाँ पे, यहाँ पे जो इमेज बनेगी या फिर इसकी फोकल लेंथ होगी, इस पूरे Lens की भी फोकल लेंथ, इस Lens की भी जो फोकल लेंथ होगी, चूँकि आपने देखो ये जो इस तरह से आपने इसको जेबरा बनाया, कहीं पे पेंट वेंट कर दिया, तो इस पेंट करने की वजह से इसकी फोकल लेंथ पे कोई चेंज नहीं करेगा, इसकी फोकल लेंथ भी क्या रहेगी, एफ नॉट। इमेज जहाँ बन रही थी इमेज वहीं बनेगी। सिंगल इमेज विल फॉर्म। भाई ये एक Lens था, तो अगर ये एक इमेज बना रहा है तो ये पूरा भी अभी भी एक ही Lens है। तो यहाँ पे एक दो तीन चार, चार डिफरेंट Lens नहीं बन गए, बीच में तुमने पेंटिंग कर दी तो पेंट करने की वजह से चार डिफरेंट Lens नहीं बन गए, या फिर कह लो बन भी गए तो चारों की फोकल लेंथ क्या है, सेम है, तो चारों सेम जगह पे रेज को फोकस कर रहे हैं, तो इमेज जो बनेगी, अगर पहले वन बन रही थी तो अभी भी सिंगल इमेज ही बनेगी, बस उसमें जो फर्क आएगा लो इंटेंसिटी ऑब्लिक ब्राइटनेस, मतलब जो इमेज फॉर्म होगी उसकी इंटेंसिटी क्या होगी, लो होगी, ब्राइटनेस क्या होगी बच्चा पार्टी, कम होगी, कम इंटेंसिटी की बच्चा पार्टी इमेज बनेगी, बस उसकी जो ब्राइटनेस थी इमेज की वो कम होगी, बाकी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, फोकल लेंथ सेम रहेगी। तुमने कितनी भी पेंट कर दो, कितनी भी जेबरा की स्ट्रिप बना दो, जेबरा जैसी इमेज नहीं बनेगी, ऐसे इमेज नहीं होगा इमेज पे काले और सफेद करके धब्बे आएँगे, जेबरा इमेज नहीं बनेगी, इमेज जैसी पहली बन रही थी वैसी ही बनेगी, बस उसकी ब्राइटनेस क्या होगी, कम होगी, बिकॉज अब जो लाइट वहाँ पहुँच रही है वो थोड़ी कम लाइट पहुँच रही है, बिकॉज कुछ पार्ट ऑफ लाइट, ये ब्लैक स्पॉट्स जो है वो कुछ पार्ट ऑफ लाइट को रोक ले रहे हैं, लेकिन जो यहाँ से जा रही है, जो यहाँ से जा रही है, जो यहाँ से जा रही है, जो सब जाके मिल एक ही जगह रही है, तो एक सिंगल इमेज बना रही है, एक ही इमेज बनाएगी, सेम फोकल लेंथ रहेगा जो पहले था, बस उसकी ब्राइटनेस क्या रहेगी, कम। यहाँ तक क्लियर है। फोर्थ केस की बात करते हैं। वहीं इसी Lens में अगर मान लो तुमने डिफरेंट मटेरियल ले लिए, मान लो इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन है, इसका म्यू टू, अगेन इसका म्यू वन और इसका mu three, mu one mu two mu one mu three. तो यहाँ पे तुम देखोगे चूँकि यहाँ पे चार डिफरेंट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के मटेरियल्स हैं, ये म्यू वन का है और ये भी म्यू वन का है, लेकिन ये म्यू टू है और यहाँ पे म्यू थ्री है। तो जितने डिफरेंट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होंगे उतनी डिफरेंट फोकल लेंथ होंगी। तो इस केस में क्या होंगी, थ्री इमेजेस फॉर्म होंगी। क्यों? क्योंकि थ्री डिफरेंट फोकस होंगी corresponding to three different refractive index. देखो दोस्त, इन दोनों में फर्क क्या है? देखो यहाँ पे तुम लाइट को रोक ले रहे हो, जाने ही नहीं दे रहे। अगर यहाँ से लाइट पास होके यहाँ आती तो ऑब्वियस सी बात है इस पेंट की वजह से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स थोड़ा चेंज हुआ होता तो कहीं और इमेज बनती, तो दो इमेजेस बन रही होती। लेकिन हम यहाँ से तो लाइट को रोक ले रहे हैं ना, तो लाइट को रोक लेने की वजह से क्या होगा, जहाँ से लाइट पास हो रही है उन सारे पार्ट का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सेम है, तो सेम फोकल लेंथ है, तो सेम एक सिंगल इमेज ही बन रही है एक ही जगह पे। लेकिन यहाँ पे जितने डिफरेंट रिफ्रैक्टिव, देखो म्यू वन तो सेम है, लेकिन mu one mu two mu three, three different refractive index है, तो थ्री डिफरेंट फोकल पॉइंट होंगे, तो थ्री डिफरेंट इमेजेस बनेंगी। तो इस केस में अगर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ही चेंज कर दो कि तब जाके फोकल लेंथ चेंज होगी हर एक पार्ट की, और हर एक पार्ट अपनी इंडिविजुअल एक नई इमेज बनाएगा। यहाँ तक सारी बातें क्लियर हो गई कटिंग ऑफ Lens को लेके। कटिंग ऑफ Lens क्लियर है दोस्त? सभी लोग शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट थम्स अप दे दे, हार्ट बना दे, फिर आगे बढ़ते हैं। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो यार। चलो पहला क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पे, जल्दी से सॉल्व करके बताइए क्या सही आंसर है इसका।
की पॉइंट जो है इस क्वेश्चन का वो है ये थ्री डिफरेंट मटेरियल्स हैं, थ्री डिफरेंट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, तो तीनों पार्ट क्या एक तीनों पार्ट की फोकल लेंथ अलग होगी, तो फिर कितनी इमेज बनेगी डिफरेंट, थ्री डिफरेंट इमेजेस बनेगी। ये बात समझ में आई? Three different image refractive index, ये म्यू वन, ये म्यू टू, ये म्यू थ्री, क्योंकि रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ही चेंज हो गए तो अब ये तीनों पार्ट एक डिफरेंट डिफरेंट Lens जैसा बिहेव करेंगे। ये सॉल्व करें। एक बार इक्वी कॉन्वेक्स Lens था, उसको कट कर दिया टू हाफ्स। फर्स्ट पार्ट में इन्होंने एक्स ओ एक्स डैश के हिसाब किया है, एक्स ओ एक्स डैश मतलब समझ लो इस लाइन के हिसाब। सेकेंड में वाई ओ वाई डैश के अबाउट मतलब इस लाइन के अबाउट किया है। एफ क्या है, ओरिजिनल की focal length F dash F double dash. तो समझना बच्चा party, X O X dash क्या है बच्चा पार्टी, आपकी हॉरिजॉन्टल लाइन है, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस है, तो इस केस में फोकल लेंथ चेंज नहीं होगी, मतलब इसके अबाउट जो फोकल लेंथ एफ डैश आ रही है वो ओरिजिनल के बराबर ही है। लेकिन जब आपने वाई ओ वाई डैश के अबाउट किया, परपेंडिकुलर टू प्रिंसिपल एक्सिस किया, तो ये जो दो Lens बन रहे होंगे इंडिविजुअल, इन दोनों की फोकल लेंथ क्या होगी, ओरिजिनल की डबल होगी। तो वाई ओ वाई डैश की बात करें, ये एक वर्टिकल लाइन है, परपेंडिकुलर टू प्रिंसिपल एक्सिस है, तो इस केस में जो focal length F double dash आ रही होगी वो ओरिजिनल की डबल होगी, टू एफ होगी। तो एफ डैश तो एफ के बराबर हो और F double dash two F के बराबर हो। Option number one is the correct choice for the given question. सहमत हैं, क्लियर हैं, जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, शॉर्ट बताइए। अब नेक्स्ट कंसेप्ट आता है, that is silvering of Lens. फिर image formation, Lens formula, Newton's formula, achromatic combination. चलो खत्म ही करने वाले हैं। तो सिल्वरिंग ऑफ Lens की बात करते हैं। मान लीजिए ये कोई Lens है, आपने इसकी एक पार्ट को सिल्वर कर दिया, तो भाई सिल्वरिंग का मतलब क्या है, इसे एज अ मिरर बना दिया। अब क्या होगा, कोई भी रे जो आ रही होगी, कोई भी लाइट रे जो आ रही होगी वो रिफ्लेक्ट होके पड़ेगी और सेम मीडियम में वापस आ जाएगी। मतलब कोई भी लाइट इसको तोड़ के इधर नहीं आ सकती, because ये पार्ट क्या कर दी, पॉलिश कर दी या सिल्वर्ड कर दी, मतलब मिरर बना दिया। रे मिरर क्या करता है, रिफ्लेक्ट बैक कर देता है, कोई भी लाइट इस जोन में आ ही नहीं सकती। Lens में क्या होता था, लाइट आती थी रिफ्लेक्ट होके आगे चली जाती थी, तो यहाँ इस पार्ट में लाइट आ जाती। Lens क्या करेगा, इफेक्टिवली जिधर से लाइट आ रही है उधर ही वापस रिफ्लेक्ट बैक कर देगा। तो सिल्वरिंग ऑफ Lens, Lens को सिल्वर करने पे वो कैसा बिहेव करता है, इफेक्टिवली बिहेव्स लाइक अ मिरर। तो फाइनली Lens को अगर सिल्वर कर दोगे तो वो एक मिरर में बदल जाएगा। ये बात क्लियर हुई। पहली बात क्लियर हुई कि किसी भी Lens को अगर आप सिल्वरिंग कर दे रहे हैं एक फेस पे तो वो इफेक्टिवली एज अ मिरर ही, फाइनली एज अ मिरर ही कर रहा है, because light rays जिधर से आ रही है उधर ही भेज दे रहा है, आगे नहीं जाने दे रहा। ये काम मिरर करता था, तो इफेक्टिवली वो मिरर जैसा बिहेव कर रहा है। यहां तक सभी लोग शत प्रतिशत हंड्रेड परसेंट एक नंबर सहमत है, क्लियर है? जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सर बताइए। चलो आगे बढ़ते हैं। चलो तो अब अगर मैं इस चीज को देखूं बेसिकली हो क्या रहा है, इसकी लेवल, इसकी डीप अंडरस्टैंडिंग लेना चाहूं तो बेसिकली देखो क्या है, मैं इस Lens और जो मिरर बना अगर उसको मैं थोड़ा जूम करके देखूं थोड़ा, बेसिकली क्या है, ये Lens प्लस मिरर का कॉम्बिनेशन है। मैं इस सरफेस को पॉलिश करूं या फिर बिल्कुल ही यहीं पे चिपका के सेम रेडियस ऑफ कर्वेचर का एक मिरर लाके चिपका दूं, एक सेम रेडियस ऑफ कर्वेचर का मिरर लाके चिपका दूं, या फिर इसको पॉलिश कर दूं, सेम ही बात है। इस बात को समझना तो बिल्कुल ये Lens प्लस मिरर का कॉम्बिनेशन है, हाँ या ना।
यहां तक कंफर्टेबल हो, क्लियर हो? अब रे ऑफ लाइट से इंटरेक्शन देखते हैं। मान लो ये कोई रे ऑफ लाइट आ रही थी, तो देखो रे आई, सबसे पहले इंटरेक्शन क्या Lens से हुआ, ये बात मार्क करो भाई। Lens आई, पहले एक बार Lens आया, फिर मिरर से रिफ्लेक्शन। देखो प्रोसेस क्या हुआ, पहला प्रोसेस होगा रिफ्रैक्शन बाय Lens। सबसे पहले क्या हुआ, Lens ने एक बार रिफ्रैक्ट किया, फिर ये राइज फाइनली कहां पड़ रही है, मिरर पे। तो उसके बाद जो सेकंड प्रोसेस हो रहा है, यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे रिफ्लेक्शन हो रहा है, किससे, बाय मिरर। अब Lens ने जब लाइट को रिफ्लेक्ट कर दिया, मिरर ने सॉरी, तो ये वापस से फिर से Lens से एक बार होके और गुजर, मतलब Lens से दो बार गुजर रहा है। तो थर्ड प्रोसेस क्या हो रहा है, अगेन रिफ्रैक्शन बाय Lens। मतलब Lens का इंटरेक्शन दो बार आ रहा है, लेकिन मिरर से इंटरेक्शन किसी भी लाइट रे का एक बार हो रहा है। ये बात समझ में आई कि Lens मिरर से इंटरेक्शन एक बार हो रहा है इस लाइट रे का, जो भी लाइट रे आ रही थी मिरर से एक बार इंटरेक्ट कर रही है, लेकिन Lens से दो बार, एक बार आते वक्त और दूसरी बार जाते वक्त। एक ही बात है तुम्हारे लिए, सिल्वर पॉलिश का हो या सिल्वर पेंट का हो, तुम एक ही समझो। कुल मिला के पेंट या सिल्वर पॉलिश करने का मतलब यह है कि लाइट को उस पार नहीं जाने देना, सेम मीडियम में जिधर से आ रही है उधर रिफ्लेक्ट बैक कर। ये क्लियर हुआ? अगर इतना पॉइंट तुम्हें क्लियर है तो अगर मैं P equivalent इस पूरे सिस्टम की P equivalent लिख लूं, पावर इक्विवेलेंट, तो सबसे पहले क्या आ रहा है, पावर ऑफ Lens। सबसे पहले Lens का इंटरेक्शन आया, फिर मिरर का, तो फिर पावर ऑफ मिरर लिख देता हूं, फिर वापस से लौटते वक्त वापस से Lens का, फिर पावर ऑफ Lens लिख देता हूं। तीन जो फिनोमिना हो रहा है, पहले रिफ्लेक्शन बाय Lens, फिर रिफ्लेक्शन बाय मिरर, फिर रिफ्लेक्शन बाय Lens। तो इन तीनों फिनोमिनन के करस्पॉन्डिंग इन तीनों फिनोमिनन की पावर लिख दूं तो P equivalent क्या हो जाएगी, power of Lens plus power of mirror plus power of Lens।
तो यहाँ से अगर दोस्त मैं बात करता हूँ पी इक्विवेलेंट की वैल्यू वो two times power of lens plus power of mirror आ जाता है। तो समझ में आया पावर ऑफ Lens में टू क्यों आता है, मिरर में टू क्यों नहीं आता? इसका रीजन ये है कि Lens दो बार काम में आ रहा है, मिरर एक बार। रिकैप दे दे रहा, वैसे तो जल्दी ही पढ़ाया है बट फिर भी पावर ऑफ Lens जो होता है अगर तुमने ध्यान दिया हो तो one upon focal length in metre होता है। लेकिन वहीं अगर मिरर की पावर मैंने पहले दिन जब लेक्चर लिया था तो पढ़ाया था माइनस का one by focal length in mirror. Mirror की जो पावर फोकल लेंथ हो, पावर होती है मिरर के लिए, जब अपन मिरर के लिए स्फेरिकल मिरर्स के लिए पावर डिफाइन करते हैं तो माइनस का वन बाय एफ आता है फॉर्मूला में, और Lens के लिए जब पावर डिफाइन करते हैं तो प्लस का वन बाय एफ आता है। ये बात क्लियर हुई? तो यहाँ से दोस्त अगर मैं one upon F equivalent, power equivalent को पी इक्विवेलेंट को क्या वन अपॉन एफ इक्विवेलेंट लिख सकता हूँ, is equal to two upon focal length of Lens आ जाएगा। क्योंकि मिरर की पावर माइनस का वन बाय एफ होती है, मिरर की पावर माइनस का वन बाय एफ होती है, इसलिए फाइनली जो फोकल लेंथ के टर्म में अगर मैं फॉर्मूला लिखूँगा तो माइनस का one upon focal length of mirror. और इस पूरे फॉर्मूले में सारी की सारी वैल्यू आपको अगेन विद साइन ही लिखनी है। तो फोकल लेंथ का formula one upon F equivalent equal to by F L minus one by F M आता है, माइनस वन बाय एफ एम आता है। अब यहाँ पे एफ एम और एफ एल विद साइन ही रखोगे, अभी भी विद साइन रखो। कंफर्टेबल हुए? ये बात समझ में आई कि क्यों पावर के फॉर्मूले में प्लस आता है और जब फोकल लेंथ के टर्म में लिखते हैं तो यही फॉर्मूला माइनस हो जाता है, because power, जो पावर ऑफ मिरर होती है वो डिफाइंड ही माइनस वन बाय एफ होती है। यहाँ तक सभी लोग कंफर्टेबल है, क्लियर है? जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सारे बताइए। तो थम्सअप दे दिए, थम्सअप दे दिए, फिर मैं कुछ एक क्वेश्चन कराता हूँ सिल्वरिंग ऑफ Lens पहले। सहमत है? चलो क्वेश्चन करिए। प्लेनो कॉन्वेक्स Lens है सबसे पहली बात तो।
Radius of curvature 10 centimetre है। It is silvered on its plane surface. देखा जाए फिर find the focal length of the silvering. After silvering पहले आपको निकालना है, तो पहले आप क्या करो, सिर्फ Lens की फोकल लेंथ निकाल लो। सिर्फ Lens की अगर आप फोकल लेंथ निकालेंगे तो one by F is equal to mu of Lens कितना है, one point five minus one into one upon R one. इसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर कितनी है, टेन सेंटीमीटर, इसकी कितनी इनफाइनाइट, तो one by ten minus one by infinity लिख दोगे, ये जीरो हो जाएगा। तो one by F is equal to one by two into one by ten आ जाएगा। यहाँ से फोकल लेंथ ऑफ Lens की जो फोकल लेंथ आ गई वो ट्वेंटी सेंटीमीटर आ गई पॉजिटिव का। तो Lens की फोकल लेंथ प्लस का ट्वेंटी पहले समझ में आए भाई। तुम्हें क्या किया इस क्वेश्चन में, Lens की अलग से फोकल लेंथ तो दी नहीं, तो पहले तुम क्या करो, अनसिल्वर्ड मान के Lens मेकर्स फॉर्मूला से फोकल लेंथ ऑफ Lens निकाल ली। चूंकि इसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर इनफाइनाइट है तो फोकल लेंथ ऑफ मिरर की भी बात करें, मिरर की फोकल लेंथ भी क्या हो जाएगी, यहाँ से वन बाई इन्फिनिटी से कितनी आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। अब फॉर्मूला लगाओ वन अपॉन एफ इक्विवेलेंट का, कितना होता है, two by F L minus one by F M होता है। Lens की फोकल लेंथ ट्वेंटी और मिरर की जीरो पता है हमें, infinity sorry focal length of mirror infinite होगी, जीरो नहीं होगी, इनफाइनाइट होगी। इनफाइनाइट पे जाके फोकस कर रहा होगा।
तो one upon F equivalent two by twenty minus one by infinity cut जाएगा दस, तो focal length of F equivalent जो आ जाएगा वो टेन सेंटीमीटर आ जाएगा। Option number one will be the correct choice for the given figure कि जो इक्विवेलेंट फोकल लेंथ आएगा वो कितना आ जाएगा, प्लस का टेन। कंफर्टेबल है, क्लियर है, जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सर बताइए। अब बात करते हैं image formation by a convex lens. पहली बात मैं फिर से बता चुका हूं, कन्वेक्स Lens मतलब फोकल लेंथ क्या होता है, पॉजिटिव आता है। फोकल लेंथ क्या आता है, पॉजिटिव। अब आप देखिए, अगर आपने पोजीशन माइनस इन्फिनिटी पे ऑब्जेक्ट रखा है तो फोकल लेंथ किस पे बनती है, एफ पे बनती है। माइनस इन्फिनिटी और माइनस टू एफ के बीच में पूछा तो एफ और टू एफ के बीच में बनती है। इस बात को समझने के लिए मैं पहले आप लोग के लिए रे डायग्राम बनाता हूं। भाई ये कन्वेक्स Lens है, इस कन्वेक्स Lens के ये एफ है, ये टू एफ है, ये एफ है, ये टू एफ। एक बात समझना, कन्वेक्स Lens के लिए ये ऑब्जेक्ट साइड होती है और ये इमेज साइड होती है। तो कोई भी रे अगर यहां माइनस इन्फिनिटी पे है तो उसकी इमेज कहां बनेगी, फोकस पे बनेगी। तो माइनस इन्फिनिटी पे है तो प्लस का एफ पे बनेगी। अब माइनस इन्फिनिटी से टू एफ के बीच में है तो एफ और टू एफ के बीच में यहां बन रही होगी। एफ और टू एफ के बीच में जाओगे तो अब इमेज यहां बनेगी। मतलब समझना बच्चा पार्टी, जब Lens का केस आता है तो you negative मतलब होता है रियल ऑब्जेक्ट, लेकिन अगर v positive आता है उसका मतलब होता है रियल इमेज। यहां थोड़ा साइन कन्वेंशन इस तरीके से लेते हैं, इमेज के लिए अगर v positive है तो वो रियल इमेज होगी, और अगर ऑब्जेक्ट के लिए वो नेगेटिव है तो वो रियल ऑब्जेक्ट होगा। रियल ऑब्जेक्ट मतलब you negative, लेकिन रियल इमेज मतलब v positive. ये बात क्लियर हुई। तो यहां रियल और वर्चुअल का मतलब थोड़ा चेंज हो जाता है, यहां रियल और वर्चुअल का मतलब थोड़ा चेंज हो जाता है। वहीं अगर मैं वर्चुअल की बात करूं, तो अगर बच्चा पार्टी u पॉजिटिव हुआ तो इसे कहेंगे वर्चुअल ऑब्जेक्ट, और वहीं अगर v निगेटिव आ गया तो वो हो जाएगा वर्चुअल इमेज। समझ में आया? U नेगेटिव और u नेगेटिव हुआ तो वो क्या होगा, रियल ऑब्जेक्ट होगा, लेकिन v पॉजिटिव हुआ तो वो रियल इमेज होगा। U पॉजिटिव हो गया तो वो वर्चुअल ऑब्जेक्ट हो जाएगा, लेकिन v नेगेटिव हुआ तो वो वर्चुअल। तो यहां साइन कन्वेंशन में थोड़ा हेर फेर आता है। यहां तक कंफर्टेबल है? समझना दोस्त, कोई भी ऑब्जेक्ट अगर इस जोन में रखा होगा तो उसकी इमेज जो बन रही होगी वो इस जोन में बन रही होगी, ठीक है। आप ऑब्जेक्ट को माइनस इंफिनिटी से यहां मूव कराना शुरू करोगे, वो इमेज जो होगी एफ से टू एफ जाएगी, सेम डायरेक्शन। आपका कोई भी ऑब्जेक्ट अगर एफ और टू एफ के बीच में रखा है तो जो उसकी इमेज बनेगी टू एफ से और प्लस इंफिनिटी तक बनेगी। कंफर्टेबल है? अगर आपका ऑब्जेक्ट यहां कहीं रखा है तो जो इमेज बनेगी वो यहां कहीं बनेगी। ये ऑब्जेक्ट, ये इमेज, ये ऑब्जेक्ट, ये इसकी इमेज, ये ऑब्जेक्ट। तो जोन क्लियर हो गए, जोन क्लियर हो गए। अगेन समझना, कॉन्वेक्स Lens बोलूं या कनकेव मिरर करूं, सेम होता है। ये भी क्या बनाता है, ऑलवेज फॉर्म ऐसे लिखो, जब भी ये रियल इमेज बनाएगा, real image formed by convex lens is always, कभी भी अगर रियल इमेज बनाएगा तो इज ऑलवेज कैसी होगी बच्चा पार्टी, इन्वर्टेड। कभी भी अगर रियल इमेज बना रहा होगा मतलब वी की वैल्यू पॉजिटिव आ रही होगी तो इमेज इन्वर्टेड ही बन रही होगी। जैसे कॉनकेव मिरर करता था उसकी भी रियल इमेज क्या होती थी, इन्वर्टेड होती थी, वैसे ही कॉन्वेक्स Lens की भी रियल इमेज क्या होती है, इन्वर्टेड होती है। क्लियर है यहां तक? अगर रियल इमेज बता दी तो मैग्निफिकेशन इन्वर्टेड होगा, मतलब मैग्निफिकेशन क्या होगा, नेगेटिव होगा। दूसरा की पॉइंट क्या सीखा अपन ने, और जो ये वर्चुअल इमेज बनाएगा, इसकी जो कन्वेक्स Lens की जो वर्चुअल इमेज होती है इज ऑलवेज इरेक्ट होगी, मैग्नीफाइड होगी। Real image is always erect and magnified by convex lens. तो कॉन्वेक्स Lens अगर कभी भी वर्चुअल इमेज बनाएगा तो वो इरेक्ट और मैग्नीफाइड होगी, और अगर रियल बनाएगा तो वो कैसी होगी बच्चा पार्टी, इन्वर्टेड होगी। रियल हमेशा उल्टी बनती है, इरेक्ट हमेशा सीधी बनती है। अब दूसरा आ जाता है कनकेव Lens। ये सीधा सा होता है, कहीं भी ऑब्जेक्ट रखो, कहीं भी ऑब्जेक्ट, इमेज इज वर्चुअल, हमेशा वर्चुअल इमेज बनाएगा, डिमिनिश्ड बनाएगा और इरेक्ट बता बनाएगा। कैसा बनाएगा, हमेशा वर्चुअल बनाएगा, डिमिनिश्ड बनाएगा और इरेक्ट बनाएगा, हमेशा वर्चुअल। एक कनकेव Lens हमेशा वर्चुअल इमेज बनाता है, रियल इमेज बनाता ही नहीं है किसी भी रियल ऑब्जेक्ट की। कनकेव Lens क्या करेगा, for any real object image formed is, किसी भी रियल ऑब्जेक्ट की जो इमेज फॉर्म्ड होगी वो कैसी होगी, हमेशा वर्चुअल बनेगी, हमेशा डिमिनिश्ड बनेगी और हमेशा इरेक्ट बनेगी। दैट्स इट, खत्म कनकेव Lens। हालांकि इमेज फॉर्मेशन की अगर मैं बात करूं तो इमेज फॉर्मेशन पे Lens पे, Lens से इमेज फॉर्मेशन का क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं आता।
ठीक है, कभी नहीं पूछा गया। हमेशा अगर इमेज फॉर्मेशन का क्वेश्चन पूछा गया है तो कहाँ पूछा गया है, आपका मिरर, स्फेरिकल मिरर के लिए पूछा गया। और यहाँ अगर इमेज फॉर्मेशन पूछा भी गया है तो न्यूटन्स फॉर्मूला से पूछा गया है रादर देन Lens फॉर्मूला से। बट फिर भी सिलेबस में है तो पढ़ लेते हैं। अब आता है आपका Lens फॉर्मूला। Lens फॉर्मूला क्या कहता है, one upon F is equal to one upon V minus one upon U. V क्या है, इमेज के कोऑर्डिनेट्स, यू क्या है, ऑब्जेक्ट के कोऑर्डिनेट। साइन कन्वेंशन ध्यान रख लेना जो मैंने बताया। रियल ऑब्जेक्ट होगा तो you negative होगा और वर्चुअल ऑब्जेक्ट होगा तो you positive होगा। लेकिन रियल इमेज के लिए वी पॉजिटिव होता है और वर्चुअल इमेज के लिए वी निगेटिव. तो यहाँ पे मिरर से जो अंतर है वो सिर्फ इमेज के लिए है। इमेज तब रियल मानी जाती है जब वी की वैल्यू क्या हुई, पॉजिटिव आई हो, और इमेज वर्चुअल कब मानी जाती है जब वी क्या आ रहा, कैसा आ रहा हो, नेगेटिव। तो सिर्फ इमेज के लिए कोऑर्डिनेट्स चेंज होते हैं। देखो ऑब्जेक्ट का तो सेम है, रियल ऑब्जेक्ट मतलब you negative, virtual object मतलब you positive. लेकिन इमेज के लिए रियल इमेज किसे कहते हैं, जब वी पॉजिटिव आता है, और वर्चुअल किसे कहते हैं, जब वी निगेटिव आता है। ये पहले भी बता चुका हूं, दूसरा दोबारा बता। अब क्या आता है दूसरा फॉर्म क्वेश्चन क्या आ सकता है, मैग्निफिकेशन पे पूछ सकते हैं। मैग्निफिकेशन क्या आता है, height of image upon height of object, जिसका फॉर्मूला वहां पे माइनस वी बाई यू होता था, यहाँ पे प्लस का वी बाई यू. Lens में फॉर्मूला क्या आ जाता है, प्लस का V by U, that is F upon F plus U. Mirror के लिए क्या आता था, यहाँ माइनस आता था, Lens में क्या आ जाता है, F upon F plus U. और इन टर्म्स ऑफ वी बात करेंगे तो F minus V by F आपका मैग्निफिकेशन। तो ये मैग्निफिकेशन के फॉर्मूले आप सभी लोग को बहुत अच्छे से याद होने चाहिए मेरे दोस्तों, because directly magnification based ही सवाल आते हैं। यहां तक सभी बच्चे क्लियर हैं? क्या ये मिरर फॉर्मूला और मैग्निफिकेशन के फॉर्मूले आपको याद है? क्लियर है? इमेज के लिए v पॉजिटिव आएगा तब रियल लोगे, और v अगर निगेटिव आता है तो वो वर्चुअल इमेज होगी, और रियल इमेज कब होगी, जब v पॉजिटिव होगी। ये कुछ बेसिक बातें थी, छोटी-छोटी मगर मोटी बातें थी। क्या क्लियर है दोस्त? क्लियर है तो थम्स अप दे दो, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। चलो सवाल करते हैं।
भाई देखो कॉन्वेक्स Lens दे रखा है तो बाय चॉइस कन्वेक्स Lens, ये और ध्यान रखना, पहले भी बता चुका हूं। कॉन्वेक्स की बात करते हैं तो फोकल लेंथ क्या लेते हैं, पॉजिटिव लेते हैं। कनकेव की बात करते हैं तो फोकल लेंथ निगेटिव। चूंकि यहाँ पे कॉन्वेक्स Lens दे रखा है तो फोकल लेंथ क्या हो जाएगा, प्लस का टेन सेंटीमीटर हो जाएगा। यू ऑब्जेक्ट है सामने रखा है, रियल ऑब्जेक्ट होगा तो यू कितना हो जाएगा, माइनस का थर्टी सेंटीमीटर हो जाएगा। लोकेशन बतानी है और नेचर ऑफ इमेज बनाना है तो सबसे पहले Lens फॉर्मूला लगाएंगे। Lens फॉर्मूला लगाते हैं one upon F is equal to one upon V minus one upon U. यहाँ पे one upon V minus one upon U, तो one upon ten centimetre is equal to one upon V minus one upon U कितना है, माइनस का। तो यहाँ से वन अपॉन we कितना हो जाएगा, one by ten, minus minus plus हो जाएगा, लेकिन वापस इधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा। तो यहाँ से one by V is equal to thirty और टेन कैल्शियम थर्टी, थ्री माइनस वन कितना हो जाएगा, टू। तो वी की वैल्यू आ जाएगी प्लस का पंद्रह सेंटीमीटर। अगर v पॉजिटिव आया तो आप सभी लोग कह सकते हैं v अगर सॉल्व करके पॉजिटिव आया दैट मीन्स इमेज फॉर्म्ड कैसी होगी, रियल इमेज। जब भी v पॉजिटिव आता है तो कैसी बनती है, रियल इमेज बनती है। मैग्निफिकेशन की बात करें तो क्या होता है बच्चा पार्टी, v बाई यू होता है। V कितना है, प्लस का पंद्रह, u कितना है, माइनस का थर्टी, कितना आ गया, माइनस का। माइनस साइन से अपन क्या बता देंगे, इस साइन से क्या बता देंगे, इरेक्ट है। मैग्निफिकेशन का जो मैग्नीट्यूड है वो लेस देन वन आ रहा है, हाफ क्या होता है, वन से छोटा होता है, मतलब यहां से क्या बता देंगे, डिमिनिश्ड है। तो नेचर में बात होगी, रियल बनाएगा, डिमिनिश्ड बनाएगा और इरेक्ट नहीं, सॉरी माइनस है तो इन्वर्टेड। रियल बनेगी, इन्वर्टेड बनेगी और डिमिनिश्ड बनेगी। और पहले भी मैंने बताया कि कभी भी रियल इमेज अगर कॉन्वेक्स Lens बना रहा है, रियल बना ही रहा है तो इरेक्ट तो सॉरी इन्वर्टेड तो आनी ही आनी। रियल इमेज हमेशा इन्वर्टेड बनती है बाय कॉन्वेक्स Lens। इरेक्ट नहीं, निगेटिव है, निगेटिव मतलब उल्टी, मतलब इन्वर्टेड इमेज। तो नेचर समझ में आ गया, नेचर कैसा है, रियल, इन्वर्टेड और डिमिनिश्ड। चलो कन्वेक्स Lens के लिए, अब कन्वेक्स हो गया, अब कनकेव Lens के लिए पूछा है, सॉल्व करें।
कंकेव Lens है तो फोकल लेंथ क्या लेंगे, माइनस का टेन सेंटीमीटर लिखेंगे। ऑब्जेक्ट टेन सेंटीमीटर है मतलब Lens के सामने ही रखा हुआ तो माइनस टेन सेंटीमीटर है यू। वी निकालना है और नेचर बताना है। अगेन Lens फॉर्मूला लगा देंगे आप सभी लोग, तो one upon F is equal to one upon V minus one upon U. F की वैल्यू कितनी लेंगे बच्चा पार्टी, माइनस का ten is equal to one upon V minus one upon minus, minus minus क्या हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, उधर भेजेंगे अगेन माइनस, तो one upon V is equal to minus का one upon ten minus one upon ten, तो ये माइनस टू बाई टेन, तो यहाँ से फोकल लेंथ कितनी, सॉरी वी जो आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, माइनस का फाइव। इस माइनस को देखते ही अपन समझ गए इमेज कैसी है, इमेज कैसी है, इमेज कैसी है आपकी, वर्चुअल इमेज है। जब भी we negative आएगा मतलब वर्चुअल इमेज बन रही है। अब बात करते हैं मैग्निफिकेशन की। मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है v by you. We की वैल्यू आई माइनस का फाइव सेंटीमीटर, you कितना था अपना पार्टी, बच्चा पार्टी माइनस का टेन था, तो मैग्निफिकेशन क्या आ गया, प्लस का हाफ आ गया। तो मैग्निफिकेशन पॉजिटिव आया है, तो इस पॉजिटिव से समझ में आ गया कैसी इमेज बन रही है, इरेक्ट बन रही है। और अपन ने मैग्नीट्यूड चेक किया तो मैग्नीट्यूड ऑफ मैग्निफिकेशन क्या है, लेस देन वन है, तो अपन को यहाँ से पता चल रहा है कैसी है, डिमिनिश्ड है। बाकी हमें ये पता करने की भी जरूरत नहीं थी, because हमको मालूम है कि कंकेव Lens की जो इमेज बनती है, इमेज बनती हमेशा वर्चुअल, डिमिनिश्ड और इरेक्ट होती है। ये तो हमें पता ही है ना कि कंकेव तो हमेशा ही वर्चुअल, डिमिनिश्ड और इरेक्ट बनाती है। हमने सॉल्व करके भी निकाला तो अपन को पता चला कि भाई कैसी आई इमेज, वर्चुअल, डिमिनिश्ड और इरेक्ट ही आई। यहां तक इमेज फॉर्मेशन तक सभी लोग कंफर्टेबल हैं, क्लियर है? जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सट्टा बताइए, सारा बताइए। चलो अब नेक्स्ट टर्न पे पहुंचते हैं न्यूटन्स फॉर्मूला। अगर इमेज फॉर्मेशन का क्वेश्चन आता है तो जनरली न्यूटन्स फॉर्मूला के बेस आता है। तो समझना बच्चा पार्टी, न्यूटन्स फॉर्मूला क्या कहता है। ये आपका मान लो कोई Lens है, ये Lens है, ये इसकी प्रिंसिपल एक्सिस है, ठीक है। इस पॉइंट को कहते हैं, जो ये ऑब्जेक्ट साइड का जो फोकस होता है इसे जनरली ऑब्जेक्ट फोकस और फर्स्ट फोकस कहते हैं। Lens के लिए दो फोकस डिफाइन होते हैं, because light इस साइड भी है और इस साइड भी है, जहां जहां लाइट है वहां वहां पॉइंट डिफाइन करने पड़ते हैं। और इस पॉइंट ये वाला जो फोकस आ रहा है इसे कहते हैं इमेज फोकस और सेकंड फोकस। तो लेट से अगर कोई ऑब्जेक्ट फर्स्ट फोकस से, लेट से ये ऑब्जेक्ट पड़ा है यहां कहीं, ये आपका ऑब्जेक्ट है और ये लेट से उसकी इमेज है। तो लेट से ये डिस्टेंस अगर एक्स वन, एक्स वन दे रखी है और ये डिस्टेंस एक्स टू है, तो अगर डिस्टेंसेस तुम्हें कहां से दे रखी है, फर्स्ट फोकस और सेकंड फोकस या ऑब्जेक्ट और इमेज फोकस से यू और वी दे रखा है। ऑब्जेक्ट और इमेज की जो डिस्टेंसेस हैं वो Lens से ना लेके फोकस से दे रखी हैं, फर्स्ट फोकस और सेकंड फोकस से दे रखी है। तो इन that case जो फोकल लेंथ होती है Lens की वो किसके बराबर आती है, root over x one into x two. Focal length of Lens जो हो जाता है वो किसके बराबर हो जाता है, root into x one into x two. X one x two क्या है बच्चा party, distances from first and second. लिख भी लो, एक्स वन क्या है, x one and x two are distance of object and image from first and second focus respectively. तो फर्स्ट फोकस और सेकंड फोकस से अगर ऑब्जेक्ट और इमेज की डिस्टेंस आपको दे रखी है rather than from the lens, lens से डिस्टेंस ना देके फर्स्ट फोकस और सेकंड फोकस से डिस्टेंस दे रखी है, तो न्यूटन्स फॉर्मूला का यूज करना है, F is equal to root over X one X two और आंसर निकाल लेना। कंफर्टेबल है दोस्त, क्लियर है? जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सर बताइए। अगर यहाँ तक कंफर्टेबल है दोस्त न्यूटन्स फॉर्मूला तक तो आप बताओ, फिर मैं आप लोगों को कुछ क्वेश्चंस कराता हूँ न्यूटन्स फॉर्मूला पे बेस्ड, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। कतई जहर लेवल पे। तो चलो सवाल करते हैं। An object placed at a distance of 9 centimeter from principal focus, first focus या principal focus, real image at a distance of 25 centimeter from, from its second principal focus. तो फर्स्ट फोकस से 9 है और तो x1 की वैल्यू आपको 9 दे रखी है और x2 की वैल्यू कितनी दे रखी है, 25। फोकल लेंथ पूछा है, रूट ओवर x1 x2 लिख दोगे तो रूट ओवर 9 इंटू पच्चीस लिख दोगे, दैट इज 3 इंटू फाइव हो जाएगा, तो फोकल लेंथ कितना आ जाएगा, 15 सेंटीमीटर। कन्वेक्स है इसलिए पॉजिटिव। कौनो दिक्कत, कौनो समस्या, सिंपल, बिल्कुल हाजमोला क्वेश्चन है, बिल्कुल हजम हो जा रहे हैं। नेक्स्ट सवाल, 5 centimeter from first focus of a convex lens of focal length 10 centimeter, its real distance from the lens. समझो क्वेश्चन में क्या पूछा है, इस बात पर थोड़ा ध्यान देना, इस डिस्टेंस फ्रॉम इट्स लेंस पूछा है। तो भाई समझो क्या होगा यहाँ पे, ये फर्स्ट फोकस, ये सेकंड फोकस, ठीक है, फोकल लेंथ 10 सेंटीमीटर है, तो ऑब्जेक्ट क्या है, यहाँ पे है, रियल इमेज बन रही है। तो बेसिकली अगर मैं बात करूं तो एफ और टू एफ के बीच में रखा है ऑब्जेक्ट। जब भी एफ और टू एफ के बीच में रखा होता है ऑब्जेक्ट, जो उसकी इमेज बनती है वो इन्वर्टेड और टू एफ और इन्फिनिटी के बीच में बनती है। तो बेसिकली तुम्हें एक्स टू की वैल्यू पहले निकालनी है और एक्स वन की दूरी तुम्हें फर्स्ट फोकस से डिस्टेंस एक्स वन दे रखी है और फोकल लेंथ दे रखी है टेन सेंटीमीटर। तो आप निकालेंगे क्या हो जाएगा, फोकल लेंथ होता है root over X one into root over X two, दोनों साइड स्क्वायर कर देंगे, फोकल लेंथ का square X one X two हो जाएगा। फोकल लेंथ कितना है दस, दस का square is equal to X one कितना है बच्चा पार्टी फाइव इंटू एक्स टू, तो दस का स्क्वायर सौ, सौ बटा पाँच, तो एक्स टू की वैल्यू आ जाएगी सौ बटा पाँच, दैट इज बीस सेंटीमीटर। क्लियर है। अब अगर एक्स टू बीस आ गया, हमें डिस्टेंस कहां से चाहिए, Lens से चाहिए। तो बेसिकली क्वेश्चन में जो हमसे डिस्टेंस पूछी गई है वो पूरी ये डिस्टेंस पूछी गई है। फोकल लेंथ टेन दे रखा था, मतलब तुम्हें ये तो डिस्टेंस पहले से पता थी टेन सेंटीमीटर, और ये जो डिस्टेंस है एक्स टू ये निकाल ली बीस, तो जो अपना आंसर आएगा वो क्या दस प्लस बीस, जो अपनी जो डिस्टेंस आ रही है, लेट से ये डिस्टेंस we जो है, वी दस प्लस बीस हो जाएगा, मतलब thirty centimetre will be the final answer, that is option number four. Option two is not a correct choice because ये जो एक्स ट्वेंटी सेंटीमीटर आया है ये तो फोकस से डिस्टेंस आई है इमेज की, ये जो इमेज बन रही है इसकी डिस्टेंस कहां से आई है, फोकस से, सेकंड प्रिंसिपल फोकस से। हमें पता है एक्स वन एक्स टू क्या होती है, डिस्टेंसेस होती है फोकस से। हमसे कहां से पूछा है, Lens से, तो जो फोकल लेंथ ऑफ Lens है वो और ऐड कर दी, बीस ये आ गया था, Lens की फोकल लेंथ दस थी तो बीस प्लस दस तीस आंसर। सभी को समझ में आया बढ़िया से, एक नंबर जल्दी बताइए, पक्का बताइए, छठा बताइए, सारे बताइए। ऋतिक बेटा आप पूछ रहे हैं कि सर रिवीजन कैसे करें। बेटा पहली बात तो हम ये रिवीजन ही कर रहे हैं, ठीक है, NEET को दो एक तीन महीने बचे हैं अभी मुश्किल से, पूरे पूरे वो भी नहीं। सेकंड थिंग इज आपका सिलेबस जो मैं कंप्लीट कराऊंगा वो अट्ठाईस फरवरी तक मैं करा दूँ। भाई क्वेश्चन मैं दे ही रहा हूँ, पढ़ा दो ढाई घंटा ले ले रहा हूँ, तो तीन से चार घंटे, चार घंटे से ज़्यादा Physics डेली नहीं पहुँच सकता। अट्ठाईस फरवरी को फर्स्ट खत्म हो जाएगा, फिर एक मार्च से वापस शुरू करेंगे अगले साठ दिन के लिए, उसमें अपन दो रिवीजन और कर लेंगे।
ठीक है, तो पहले एक बार सिलेबस कंप्लीट करो 28 फरवरी तक साथ में, फिर सेकंड रिवीजन और थर्ड रिवीजन 28 से, पहला रिवीजन होगा आपका करीब 40 दिन का, और जो लास्ट रिवीजन होगा वो होगा सिर्फ 20 दिनों। हाँ तो फॉर्मूला वाला वीडियो देखते रहो ना, जो फॉर्मूलाज वाला वीडियो है वो देखते रहो। हाँ अच्छे हैं, बट क्या है एक बार कंसेप्ट अंडरस्टैंड कर लो तो, तो तुम्हें फॉर्मूला याद करके ये होगा ना कि अप्लाई कहाँ करना है। फॉर्मूले तो याद कर लिए लेकिन अप्लाई कैसे करना है कंसेप्ट ही नहीं पता तो कैसे काम चलेगा। अब आता है achromatic combination of lens. Achromatic combination of lens का क्या मतलब होता है और क्रोमैटिक एबेरेशंस होते क्या हैं। सबसे पहले बात करेंगे क्रोमैटिक एबेरेशंस की। क्रोमैटिक एबेरेशंस का मतलब क्या है? देखो बच्चा पार्टी, अपन ने अभी थोड़ी देर पहले फोकस का formula, focal length of lens का formula mu of lens minus one into one upon R one minus one upon R two पढ़ा है। क्या focal length of lens refractive index of lens पे डिपेंड करती है, हाँ या ना? इस फॉर्मूले से देख के बताओ जल्दी से बच्चा पार्टी, इस पार्ट का आंसर दीजिए कि फोकल लेंथ जो है वो mu of lens minus one into one upon R one minus, क्या फोकल लेंथ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स पे डिपेंड करती है कि नहीं डिपेंड करती है? फॉर्मूले से थोड़ी बहुत प्रोपोर्शनैलिटी की बात करूँ तो focal length one upon F या फिर फोकल लेंथ की बात करूँ इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू म्यू दिख रहा है। अब हमें मालूम है कि ये जो म्यू होता है ये कांस्टेंट टर्म नहीं होता, ये लाइट की वेवलेंथ पे भी डिपेंड करता है। Cauchy's formula A plus B by lambda plus C by lambda square वाला। अपन ने ये भी पढ़ रखा है पिछले कुछ सेशन में कि विबग्योर जो होता है उसमें रेड के लिए वेवलेंथ मैक्सिमम होती है, तो इसका जो म्यू होता है वो मिनिमम होता है और इसका म्यू जो होता है वो मैक्सिमम होता है। तो जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मैक्सिमम होगा उसकी फोकल लेंथ क्या होगी, मिनिमम होगी। तो वॉयलेट के लिए जो फोकल लेंथ आती है किसी भी लाइट की वो मिनिमम आती है, और रेड के लिए जो फोकल लेंथ आएगी मैक्सिमम आएगी। क्यों? क्योंकि फोकल लेंथ और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में इनवर्स का रिलेशन है।
तो होगा क्या, जो व्हाइट लाइट आ रही होगी Lens से पास होने पे, क्योंकि वॉयलेट का फोकल लेंथ सबसे कम है तो वॉयलेट लाइट सबसे पहले फोकस हो जाएगी, और रेड का सबसे बड़ा फोकल लेंथ है मैक्सिमम, तो सबसे बाद में जो फोकस होगी वो रेड होगी। और इन तरीके से इसके बीच में सारे बाकी के कलर मिल रहे होंगे। समझ में आया? सबसे पहले आपका वॉयलेट फोकस हो रहा होगा, सबसे बाद में ये, और बीच में बाकी सारे कलर फोकस हो रहे हैं। तो मतलब एक सिंगल शार्प इमेज ना मिलके अगर कोई भी आप Lens यूज करते हैं, मान लो आपने चश्मा लगाया, आपकी आँखें कमजोर हो गई, आपने चश्मा लगाया, चश्मा लगाने पे आपको एक सिंगल Aman Sir दिख तो रहे हैं लेकिन Aman Sir सतरंगे दिख रहे हैं, Aman Sir की खूब ढेर सारी इमेजेस बन रही है थोड़ी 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 दूर पे, और सब एक लाल कलर के, एक नीले कलर के, एक हरे कलर के, एक पीले कलर के। तो क्या होगा, कोई भी अगर Lens आप यूज करेंगे तो उसमें क्रोमैटिक एबेरेशंस रहते हैं। वॉयलेट अलग जगह पे फोकस होता है, रेड अलग होता है, उन दोनों के बीच में सारे कलर। तो मल्टीपल इमेजेस बनती हैं, सतरंगी इमेजेस बनती हैं किसी भी ऑब्जेक्ट की अगर किसी भी एक Lens से उसे पास करो। और ऑब्वियसली बात है ऐसा चश्मा कोई भी यूज नहीं करना चाहे। तो अपन क्या करना होगा, हमें इस क्रोमैटिक एबरेशन को खत्म करना होगा, कुछ जुगाड़ करना होगा कि वॉयलेट भी वहीं फोकस हो, रेड भी वहीं फोकस हो, एक सिंगल शार्प इमेज बने। ये बात क्लियर हुई कि क्रोमैटिक एबरेशंस का मतलब क्या होता है। क्रोमैटिक एबरेशन का मतलब होता है कि ड्यू टू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, क्योंकि refractive index wavelength of light पर डिपेंड करता है, तो और इसकी प्रोपोर्शनैलिटी इस तरीके से होती है, तो वॉयलेट की जो, उम, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मैक्सिमम होता है, रेड के लिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मिनिमम होता है, तो वॉयलेट की फोकल लेंथ मिनिमम आती है, रेड की मैक्सिमम आती है, तो सारी की सारे कलर्स अलग-अलग पॉइंट पे फोकस होते हैं, तो एक कलर्ड इमेज बनती है। कलर्ड इमेज, इस कलर्ड इमेज की फॉर्मेशन को ही एबेरेशन कहते हैं। वॉयलेट, तो एक्सियल क्रोमैटिक एबेरेशन की जो वैल्यू आती है वो किसके बराबर आती है, इन दोनों का जो डिफरेंस होता है, focal length of red minus focal length of violet, इसे omega times, omega times focal, focal length of yellow कहते हैं। फोकल लेंथ ऑफ येलो कह लो या मीन या फिर एवरेज फोकल लेंथ ले लो, फोकल लेंथ ऑफ येलो कह लो या एवरेज फोकल लेंथ। तो एक्सियल क्रोमैटिक एबरेशन की मतलब focal length of red minus focal length of violet कर लो या फिर ओमेगा इंटू एफ वाई कह लो। तो क्रोमैटिक एबरेशन का मतलब क्लियर है। तो ऊपर अगर ये बात क्लियर है तो अपन बात करेंगे इस एबरेशंस को, इस दिक्कत को, इस समस्या को खत्म कैसे करें।
अरे धूप छाँव वाले चश्मे की बात नहीं करना है अभी। उसमें जो Lens जो होता है ना, जो धूप में आते ही ब्लैक हो जाता है, तो बेसिकली वो जो Lens, अ, बना होता है जिस मटेरियल का, वो फोटो सेंसिटिव मटेरियल होता है। तो लाइट सेंस करते ही, मतलब जब लाइट उस पर इंसिडेंट होगी तो वो जो रिफ्लेक्शन हो रहा होता है इस तरीके से करता है कि वो ब्लैक कलर का चश्मा दिखता है, और जब छाँव में आ जाओगे तो वो ट्रांसपेरेंट दिखेगा, क्योंकि मटेरियल फोटो सेंसिटिव होता है। वो एक अलग बात है, एबिरेशन से एक अलग बात है। दोनों को मिक्स मत करो, बीच में फालतू सवाल मत पूछो, ये सारी चीज़ कमेंट सेक्शन में पूछो, ठीक है। तो अब इस समस्या को दूर करने के लिए क्या करते हैं, दो Lens यूज करेंगे, और इस दो Lens को यूज करके जो कॉम्बिनेशन बनता है उसे बोलते हैं एक्रोमेटिज्म। एक्रोमेटिज्म मतलब जो कलर्ड इमेज बन रही थी वो ना बन के एक शार्प इमेज बन, ठीक है। तो दो शार्प इमेज बनाने के लिए कभी भी एक सिंगल Lens नहीं यूज किया था, दो इमेज लेंसेज यूज करते हैं, और इस तरीके से करते हैं कि उनकी जो डिस्पर्सिव पावर होती है omega one upon F one plus omega two upon F two, इन दोनों का sum omega one upon F one plus omega two upon F two, ये किसके बराबर हो जाए, जीरो हो जाए। यहाँ से अपने पास बहुत ही हेल्पफुल रिलेशन आ जाता है जिसे कहते हैं omega one upon omega two is equal to minus का एफ वन अपॉन। तो ये कंडीशन हो जाती है एक्रोमेटिज्म की, एक्रोमेटिक कॉम्बिनेशन बनाने की। तो बेसिक क्या करते हैं, अगर भाई फोकल लेंथ पॉजिटिव है तो वॉयलेट, अगर रेड सबसे दूर फोकस हो रहा है तो एक अगर नेगेटिव फोकल लेंथ, एक कनकेव Lens भी साथ में ज्वाइन कर दिया, अब रेड सबसे पहले फोकस होगा और वॉयलेट सबसे बाद में, तो दोनों बीच में आ जाते हैं, दोनों सेम जगह पे इमेज बनाते हैं और एक्रोमेटिक कॉम्बिनेशन बनाते हैं। तो एक्रोमेटिक कॉम्बिनेशन बनाने के लिए जो कंडीशन है omega one upon F one plus omega two upon F two zero होना चाहिए, या फिर ऐसा कह लो omega one upon omega two is equal to minus upon F one upon F two. Omega one upon omega two is equal to minus का F one upon F two होता है। दैट इज, बस इसी फॉर्मूले पे सवाल आते हैं। सवाल करके देखते हैं कैसे आते हैं। देखो उनकी डिस्पर्सिव पावर दे रखी है फाइव इज टू थ्री, मतलब आपको omega one upon omega two की वैल्यू फाइव बाई थ्री दे रखी है question. The focal length of concave, मतलब फोकल लेंथ कितनी दे रखी है, माइनस का पंद्रह सेंटीमीटर।
तो देखो omega one upon omega two अगर फाइव बाई टू होता है तो ये किसके बराबर होगा दोस्त, F one upon F two के। एफ टू कितना दे रखा है क्वेश्चन के मुताबिक पंद्रह होता है, और omega one upon omega two, sorry omega one upon omega two का जो फॉर्मूला आता है, क्या माइनस का F one upon F two आता है फॉर्मूले के हिसाब से, और जिसकी वैल्यू आपको क्वेश्चन के मुताबिक फाइव बाई थ्री दे रखी है। एफ वन की वैल्यू निकालनी है माइनस एफ टू की वैल्यू माइनस का पंद्रह दे रखी है, इज इक्वल टू पाँच बटा, तो थ्री से फाइव काट देंगे तो एफ वन की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी प्लस का ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। एक ऑप्शन तो ये बनता है। अब हमें नहीं मालूम कि एफ वन कौन सा है एफ टू, दूसरी पॉसिबिलिटी भी चेक करनी पड़ेगी। तुमने ये चेक किया प्लस का ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर आया जो कि आंसर में नहीं है, तो आपने समझा कि भाई omega one upon omega two minus का F one upon F two होता है जिसकी वैल्यू फाइव बाई थ्री दे रखी है। भाई हमें क्या मालूम एफ वन कनकेव है या एफ टू कनकेव है, कोई भी कनकेव हो सकता है। तो इस बार एफ वन में वैल्यू पुट करके देख लेते हैं। एफ वन की value focal length concave lens की कितनी दे रखी है, माइनस का पंद्रह, कनकेव मतलब माइनस पंद्रह upon F two is equal to पाँच बटा तीन। तो यहाँ से आपका आ जाएगा पंद्रह बटा F two is equal to पाँच बटा तीन, फाइव से काट दोगे थ्री जा, तो यहाँ से सॉल्व करके एफ टू आ जाएगा प्लस का नाइन। तो इस क्वेश्चन के दो पॉसिबल आंसर थे, प्लस नाइन सेंटीमीटर और प्लस ट्वेंटी फाइव। अगर आई I T JEE में कोई आया हुआ क्वेश्चन होता है, आई I T में क्या होता है मल्टीपल करेक्ट वाले क्वेश्चंस भी आते हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी आते हैं जिसमें चार में से एक से ज़्यादा ऑप्शन भी सही हो सकते हैं। लेकिन NEET में हमेशा single, single correct type question नहीं आते हैं। तो सिंगल करेक्ट के हिसाब से तुमने पच्चीस और नौ में देखा सिर्फ नौ वाला ऑप्शन अवेलेबल है, इसलिए option number dispersive power of lenses are इतने दे रखी है। तो दो omega one upon omega two का value zero point zero two four upon zero point zero three six दे रखा है। पॉइंट से पॉइंट चला जाएगा, बारह से दो चला जाएगा, तीन चला जाएगा। तो omega one upon omega two two by three के बराबर होगा।
और यहाँ से इसकी focal length minus F one upon F two के बराबर होना चाहिए। तो तुम्हें चेक करना पड़ेगा चारों में से कौन से ऑप्शन में ये वाली कंडीशन दो बटा तीन के बराबर आ रहा है। तो पहले केस में तो क्या है इनका रेशो तीन बटा चार, मतलब ये तो नहीं हो सकता। इसको इसको देखो तो तीस बटा माइनस पैंतालीस, पंद्रह से काट दोगे दो और यहाँ पे तीन, तो माइनस का दो बटा तीन आ रहा है, बिल्कुल सही आ रहा है, तो ऑप्शन टू ही पॉसिबल ऑप्शन है। भाई F one upon F two का माइनस का F one upon F two दो बटा तीन को सेटिस्फाई कर जाए, ये सिर्फ ऑप्शन टू सेटिस्फाई कर रहा है, तो option two will be the correct choice for the given question. I hope यहाँ तक आप सभी लोग कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे। जल्दी बताइए, पक्का बताइए, सच्चा बताइए, सारे बताइए। कंफर्टेबल है दोस्त यहाँ तक? आगे बढ़ा जाए। आधे घंटे का ब्रेक ले लूँ, साढ़े बारह बजे शुरू करूँ, थोड़ा चाय कॉफ़ी पी लेता हूँ, थक गया हूँ। चलिए लंबा है, थोड़ा छोटा होता तो कंप्लीट कर देता। अभी एक सौ नौ से एक सौ बाईस, दस बारह ही स्लाइड है, वैसे ज़्यादा तो नहीं है। तो चलो छोड़ो, ख़त्म ही कर देते हैं, आलस नहीं करते हैं, अभी करते हैं ख़त्म। डिफेक्ट्स ऑफ विजन की बात करें तो सबसे पहला भाई देखो तीन डिफेक्ट्स, चार डिफेक्ट्स की बात करेंगे। सबसे पहला डिफेक्ट होता है मायोपिया कहते हैं, इसे कहते हैं शॉर्ट साइटेडनेस और नियर साइटेडनेस, ठीक है। तो शॉर्ट साइटेडनेस का मतलब क्या होता है कि पास का, सिर्फ पास का दिखता है, दूर का नहीं दिखता। तो आप लोग ने देखा होगा भाई डिफेक्ट्स ऑफ विजन में जिन लोग के चश्मे लगे होंगे तो कहते हैं ना कि दूर का नंबर है, पास का नंबर है, ठीक है, दूर का नंबर लगा है, पास का दूर नंबर लगा है। मतलब शॉर्ट साइटेड पर्सन जो होते हैं जिनको पास का तो आस पड़ोस की तो चीजें ठीक दिख रही हो लेकिन दूर का नहीं दिखता, मतलब उनको रीडिंग वीडिंग करने में कोई दिक्कत नहीं होती, लेकिन हाँ अगर कह दो कि क्रिकेट ग्राउंड में जाके मैच देखो तो उन्हें सब धुंधला धुंधला दिखता। तो डिस्टेंट ऑब्जेक्ट, दूर के ऑब्जेक्ट्स को उनकी आईज फोकस नहीं कर पा रही होती हैं, लेकिन पास के ऑब्जेक्ट को देख लेती है। तो ऐसे पर्सन को अपन मायोपिक पर्सन कहते हैं। तो बेसिकली होता क्या है, इनकी जो आँखें वीक होने की वजह से जो Lens होता है ना, आई Lens जो होता है, उसकी फोकल लेंथ कम हो जाती है। कम हो जाती है तो वो पहले ही फोकस कर देती है दूर से, मतलब मान लो कोई इन्फिनिटी से पैरेलल रेज आ रही है, उनको पहले ही फोकस कर देगी। तो रेटिना से पहले ही फोकस हो जाती हैं, तो रेटिना से पहले ही अगर फोकस हो जाएँगी तो एक शार्प इमेज नहीं बनेगी। तो अपन चाहते हैं रेटिना पे ही फोकस हो, रेटिना पे कोई अगर रेज फोकस होती है तो ही शार्प इमेज बनती है, तो ही क्लियर दिखता है। तो ऐसा करने के लिए क्या करते हैं, जो इसके आगे एक कनकेव Lens लगा देते हैं, एक कनकेव Lens लगा देते हैं। तो जब कनकेव Lens आप लगाएँगे तो वो क्या करेगी, लाइट को और फैला देगी आँखों तक पहुँच। अब फैली और रेज को अगर कन्वर्ज करने की कोशिश करेगा तो फाइनली वो रेटिना पे इमेज बन जाएगी। तो रेटिना पे इमेज बनाने के लिए क्या करते हैं, करेक्शन करने के लिए कनकेव Lens is used. तो ये सारी पॉइंट्स मैंने यहाँ पे लिख रखे हैं। Distant object are not clearly visible, but nearby object are clearly visible because image is formed before the retina. Image क्या हो रही थी, रेटिना के पहले बन रही थी। रेक्टिफाई, रेक्टिफाई करने के लिए क्या करते हैं, इस कनकेव Lens का यूज किया जाता है। अब बिना चश्मे के मैक्सिमम कितना दूरी का साफ-साफ देख रहा है, देखो दिख तो सब रहा होगा, धुंधला दिख रहा होगा। तो जो क्लियर इमेज मैक्सिमम जितनी दूरी, मतलब मैक्सिमम जो मैक्सिमम दूरी की चीज जो बिल्कुल क्लियर बिना चश्मे के, बिना चश्मे के मैक्सिमम जितना दूर ये क्लियरली देख सकता है, उस पॉइंट को अपन कहते हैं far point of distant vision. उस पॉइंट को क्या कहते हैं, far point of distant vision. जैसे कि ये आँखें हैं, ये इस पॉइंट को यहाँ पे रखे हुए ऑब्जेक्ट की, यहाँ पे रखे हुए ऑब्जेक्ट की क्लियर इमेज देख ले रहा है, तो ये इसका far point. In reference of the object is not given then it takes as infinity. अगर नहीं दे रखा होता है तो अपन कहाँ लेते हैं, फार पॉइंट इन्फिनिटी है। मतलब जो नॉर्मल हम लोग की, जिनको चश्मा नहीं लगा, हम लोग का फार पॉइंट क्या माना जाता है, इनफाइनाइट। इनफाइनाइट का मतलब ये नहीं है कि यहाँ पे अभी लखनऊ में खड़े होके मैं बिल्कुल न्यूयॉर्क देख लूँगा, ठीक है। Physics का इन्फिनिटी अलग होता है, इन्फिनिटी नहीं मतलब हाँ जहाँ तक माना है उतनी दूर देख लो तुम। मैथमेटिकली इनफाइनाइट होता है, प्रैक्टिकली नहीं होता है, और प्रैक्टिकली होता भी है। एक्चुअली जो उसमें दिख रहा होता है बहुत अलग होता है। भाई समझो यहाँ से न्यूयॉर्क नहीं देख सकते, इसका <laughs> बड़ा, बहुत बड़ा रीजन है कि इस अर्थ स्फेरिकल भी है, ठीक है। फिर एयर है, तो एयर की वजह से क्या हो रहा है बच्चा पार्टी, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का चेंजेस आ रहा है, तो लाइट की बेंडिंग हो रही है, बहुत सारे फिनोमेना। लेकिन वहीं डिस्टेंट गैलेक्सी के अपन स्टार्स रात में चमकते तारे सितारे देख लेते, तो ऐसा नहीं कि बहुत दूर नहीं देख सकते, देख भी सकते हैं और नहीं भी देख सकते हैं, वो एक डिफरेंट डिस्कशन है। बट हाँ, ऑन ए प्रैक्टिकल पर्पस अगर मैं बात करूँ तो फार पॉइंट एक नॉर्मल आई का इन्फिनिटी माना जाता है।
अब देखो बच्चा पार्टी, इसके डिफेक्ट को सही करने का तरीका क्या है। मान लो इसकी आंखों का फार पॉइंट ये है और इसको ये ऑब्जेक्ट देखना है, तो हम क्या करेंगे, पहले यहां पे एक Lens लगा देंगे। ये Lens क्या करेगा, इस ऑब्जेक्ट की इमेज जो है यहां बना देगी इसके फार पॉइंट पे। मान लो हमें एक मायोपिक पर्सन है, इसकी आंखों को सही करना है, तो अपन क्या मानते हैं कि मान लो इंफिनिटी पे, इंफिनिटी पे कोई ऑब्जेक्ट रखा है, अगर मैंने इसकी इमेज, इस ऑब्जेक्ट की इमेज मैंने इसके फार पॉइंट पे बना दी, इसके फार पॉइंट पे बना दी Lens लगा के, इस Lens ने क्या किया, इस इंफिनिटी पे रखे हुए ऑब्जेक्ट की इसकी इमेज इसके फार पॉइंट पे बना दी, ठीक है। तो अब इंफिनिटी वाला ऑब्जेक्ट फार पॉइंट पे इमेज बन रही, तो इस Lens ने, अब आंखें ने, आंखें क्या करेगी, इस Lens से बनी हुई इमेज को देख लेगी, because आंखों के फार पॉइंट पे इनफाइनाइट पहुंच चुका है। तो दूर के जो डिस्टेंट ऑब्जेक्ट होते हैं उनकी इमेज अगर हम फार पॉइंट पे बना दे with the help of another Lens, तो अपनी आई Lens फिर उसको देख पाएंगे। तो इस तरीके से इसको सही किया जाता है, ठीक है। तो क्वेश्चन सॉल्व करने का बहुत सिंपल सा तरीका है, मायोपिक पर्सन के लिए आपको हमेशा उसको सही करना है। तो u की वैल्यू क्या लेनी पड़ेगी Lens फॉर्मूला में, माइनस इंफिनिटी। माइनस इंफिनिटी पे अगर कोई ऑब्जेक्ट रखा है, उसकी इमेज अगर माइनस ऑफ फार पॉइंट पे बना दी, ठीक है, वहां से फोकल लेंथ यूज निकाल लेंगे, वही फोकल लेंथ ऑफ Lens आपको रिक्वायर्ड होगी। तो मायोपिक पर्सन के लिए क्या करना है, माइनस इन्फिनिटी पे अगर कोई ऑब्जेक्ट रखा है, उसकी इमेज अगर माइनस ऑफ फार पॉइंट पे बना दी, तो वो मायो, वो जो वहां से जो फोकल लेंथ आएगी वही वो उस फोकल लेंथ का अगर आप चश्मा किसी को पहना देते हैं तो वो आदमी बंदा क्लियरली ठीक देख पाएगा। यहां तक क्लियर है। एक इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जाए। A person can see clearly only up to a distance of 25 centimeter. तो इसका जो फार पॉइंट है वो 25 है, मतलब v की वैल्यू कितनी हो जाए, माइनस का 25 सेंटीमीटर आ जाए। He wants to read a book placed at a distance of, ये 50 सेंटीमीटर पे रखी हुई बुक पढ़ना चाहता है, तो अगर ऑब्जेक्ट अगर माइनस पचास, इसे पूरी सही आंखें नहीं चाहिए, इसे सिर्फ चाहिए कि 50 सेंटीमीटर तक का देख ले, तो भाई ये क्लियरली यहाँ तक पढ़ सकता है। तो अगर हमने, हमारा ऑब्जेक्ट यहाँ पे है, अगर हम कोई Lens यूज करके उसकी इमेज यहाँ पे बना दे तो अपना काम हो जाएगा। तो फोकल लेंथ इस यहाँ से आप निकाल लेंगे, यहाँ से फोकल लेंथ निकालेंगे तो one upon F is equal to one upon V minus one upon U होता है। तो one upon F is equal to one upon V, V कितना है माइनस का twenty five minus one upon U कितना है माइनस का फिफ्टी। सॉल्व कर लोगे, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, एलसीएम फिफ्टी आ जाएगा, तो माइनस का टू प्लस वन हो जाएगा, तो ये माइनस वन बाई फिफ्टी हो जाएगा। तो फोकल लेंथ कितना आ जाएगा माइनस का फिफ्टी सेंटीमीटर। और पावर ऑफ Lens क्या होता है, hundred upon focal length of in centimetre होता है। तो हंड्रेड अपॉन माइनस का फिफ्टी लिख दोगे तो पावर क्या हो जाएगा माइनस टू डायप्टर। तो कनकेव Lens लगेगा और निगेटिव नंबर का मिलेगा, माइनस टू डायप्टर का लगेगा। तो होता नहीं, देखो लोग बोलते हैं नंबर, चश्मे का नंबर मेरा माइनस दो है, मेरा प्लस दो है। तो जो माइनस दो है वो क्या है, उसे दूर का नहीं दिख रहा, उसे सिर्फ पास का दिख रहा। तो जो जिनको निगेटिव नंबर का चश्मा लगा होता है, जिनका अगर नम-, चश्मे का नंबर निगेटिव होता है मतलब वो दूर का नहीं देख पा रहे, और जिनका पॉजिटिव नंबर होता है वो पास का नहीं देख पा रहे। और माइनस प्लस क्या बता रहे होते हैं, उसकी पावर बता रहे होते हैं। माइनस वन क्या है उसकी पावर है, माइनस टू क्या है उसकी पावर है, माइनस पॉइंट फाइव क्या है उसकी पावर है। दो सेंटीमीटर नहीं है वो, माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर, तो माइनस हंड्रेड बाई फिफ्टी करोगे आंसर डायप्टर आएगा। पावर की यूनिट डायप्टर होती है, सेंटीमीटर नहीं होती है। तो कनकेव लगेगा बिकॉज फोकल लेंथ निगेटिव आई, यहाँ से पता चल गया कनकेव है, और पावर कितनी आई माइनस टू डायप्टर। तो कनकेव और माइनस टू डायप्टर का चश्मा लगेगा इस मायोपिक पर्सन को देख। सही। Can not see beyond fifty centimetre, मतलब इसका फार पॉइंट दे रखा है, मतलब हमें जो इमेज बनानी है माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर बनानी है, पूरा का पूरा इसे सही कर देना, मतलब सब कुछ देख पाए, मतलब प्रैक्टिकली माइनस इन्फिनिटी पे रखे हुए ऑब्जेक्ट को भी देख पाए, ठीक है। तो इस कॉम्बिनेशन के करस्पॉन्डिंग तुम फोकल लेंथ निकाल दोगे तो तुम्हें पता चल जाएगा चश्मे का नंबर क्या लगना चाहिए। तो चश्मे का नंबर निकालने के लिए क्या करोगे, one upon F is equal to one upon V minus one upon U लगा दोगे। वन अपॉन एफ कितना है, एफ तो निकालना है, वी कितना है माइनस का फिफ्टी सेंटीमीटर है, इन्फिनिटी ये कितना है माइनस फिफ्टी, ये जीरो हो जाएगा, तो फोकल लेंथ आ गया अगेन माइनस का फिफ्टी सेंटीमीटर, माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर आ गया, मतलब पावर क्या आ जाएगी माइनस का टू डायप्टर आ जाएगी। तो माइनस टू डायप्टर का आपको चश्मा लगाना पड़ेगा, माइनस दो नंबर का चश्मा लगा दो तो पचास सेंटीमीटर के बाहर बाद का भी चीज़ें देख पाएगा। मायोपिया क्लियर है?
अब बात करते हैं लॉन्ग साइटेडनेस और हाइपरमेट्रोपिया। लॉन्ग साइटेडनेस और हाइपर, लॉन्ग साइटेडनेस मतलब दूर का तो देख लेता है, दूरदर्शी है आदमी, लेकिन पास का नहीं देख पाता, किताबें नहीं पढ़ पाता, दूर का देख लेता है। मतलब near by object clearly visible नहीं होते, लेकिन दूर के ऑब्जेक्ट क्लियरली उसे, ये हाइपरमेट्रोपिक पर्सन होते हैं, इनको, इनके लिए क्या करते हैं, कॉन्वेक्स Lens इनको सही करने के लिए लगाया जाता है। तो बेसिकली क्या होती है, इनकी फोकल लेंथ उनकी कम हो गई होती है, इनकी ज़्यादा हो जाती है, तो ये रेटिना के पीछे फोकस कर पा रहे होते हैं, अगेन शार्प इमेज नहीं बनती। तो क्या करते हैं, इनकी एक और पहले से ही एक convex, concave mirror, sorry convex Lens लगा देते हैं, तो वो पहले थोड़ा फोकस कन्वर्ज कर देगी, अब ये और करेगी, ठीक है। तो नियर बाई ऑब्जेक्ट को सही से नहीं देख पाते हैं, तो चूँकि यहाँ पे ये दूर बन रही होती है, मतलब फोकल लेंथ ये बढ़ा देते हैं। तो क्या करते हैं, थोड़ी रेस को तुम डाइवर्ज कर दो और फिर यहाँ पे पहुंचाओगे तो यहाँ पे हो जाता है। <clears throat> इनकी कहानी क्या होती है, लॉन्ग साइटेड की पास का नहीं दिखता, इस, और इस डिफेक्ट को खत्म करने के लिए कॉन्वेक्स Lens यूज किया। अब देखो दोस्त है क्या, इसका नियर पॉइंट ये है। बेसिकली इसके साथ समस्या क्या है, इसका नियर पॉइंट ये है। नियर पॉइंट मतलब मिनिमम दूरी जहाँ का वो देख पा रहा है, मतलब इस जोन का इसका जो बत्ती है गुल है, मतलब इस जोन के ऑब्जेक्ट को देख ही नहीं पाएगा, क्लियर इमेज मतलब देख तो लेगा, क्लियर इमेज नहीं मिलेगा, धुंधला दिखेगा। मतलब आँखों से लेके नियर पॉइंट के बीच में अगर कोई भी ऑब्जेक्ट रखा है तो उसको साफ नहीं देख पाएगा। अब मान लो इस ऑब्जेक्ट को रखा है जो इसके नियर पॉइंट से भी अंदर रखा है, तो अगर हम बीच में कोई Lens लगा के इस ऑब्जेक्ट की इमेज इसके नियर पॉइंट पे बना दें, इस ऑब्जेक्ट की इमेज इसके नियर पॉइंट पे बना दें, तो इसकी आँखों को तो यही लगेगा ना नियर पॉइंट पे रखा है तो देख लेगी। तो आँखों को Lens लगा के बेवकूफ बनाया जाता है। नियर पॉइंट क्या होता है, मिनिमम दूरी जहाँ तक देख सकता है उसके, देखो यहाँ का तो देख लेगा, ये तो इसके लिए विजिबल जोन है, लेकिन यहाँ आँखों से लेकर नियर पॉइंट तक का क्लियरली नहीं देख पाता। तो अगर आँखों से लेकर नियर पॉइंट के बीच में कहीं भी ऑब्जेक्ट रखा है, उसकी डिस्टेंस अगर मैंने, उसकी इमेज अगर मैंने नियर पॉइंट पे बना दी, काम हो जाएगा। तो बेसिकली इसमें वी क्या रखना पड़ता है, माइनस का नियर पॉइंट लिख दोगे, ठीक है, यू क्वेश्चन में दे रखा होगा, फोकल लेंथ निकाल लोगे। क्वेश्चन करके देखा जाए कैसे आएँगे क्वेश्चन। कुल मिला के इमेज, फाइनल इमेज वी की वैल्यू क्या हो जाएगी, नेगेटिव ऑफ नियर पॉइंट हो जाएगी। नहीं दे रखा होता तो जैसे हम जैसे नॉर्मल लोग जिन्हें चश्मा नहीं दे लगा है, हम लोग का नियर पॉइंट क्या होता है 25 सेंटीमीटर। मतलब हमारे भी बहुत पास कोई रख देगा तो हम भी उसकी क्लियर इमेज, फोकस इमेज नहीं देख पाएँगे। ऐसे करके देखो, उंगली साफ सुथरी नहीं दिख रही, ब्लर्ड दिख रही है, लेकिन दूर कर दोगे तो दिखेगी। तो हम लोग का नियर पॉइंट क्या है 25 सेंटीमीटर ऑन एन एवरेज। ऐसा मतलब ऐसा नहीं होता कि सभी का 25, किसी का 20 होता है, किसी का 30 होता है। एवरेज निकालें तो एवरेज जो नॉर्म, अ, नियर पॉइंट होता है एवरेज 25 सेंटीमीटर होता है एवरेज ह्यूमन का, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है। ठीक है, एक फार साइटेड पर्सन है, मतलब दूरदर्शी है, जिसका नियर पॉइंट 60 सेंटीमीटर है। नियर पॉइंट 60 सेंटीमीटर दे रखा है, मतलब फॉर्मूले में v की वैल्यू माइनस सिक्सटी सेंटीमीटर देनी है। मतलब जहाँ हम लोग 25 सेंटीमीटर हमारा नियर पॉइंट है, वहीं उस बेचारे का नियर पॉइंट 60 सेंटीमीटर है। मतलब हम 0 से 25 के बीच की चीजें नहीं देख सकते, वो बेचारा 0 से 60 तक का नहीं देख सकता। अब इसे सही करना है, कोई किताब रखी है 25 सेंटीमीटर पे, मान लो क्वेश्चन में ये डेटा नहीं भी दे रखा था कि कितनी दूरी का देखना है, अगर कुछ नहीं दिया होता, इफ नथिंग इज गिवन कि कहाँ का देखना है, तुम समझ जाओगे इसे नॉर्मल ह्यूमन जैसे हम लोग हैं जो बिना चश्मे के देख के चल रहे हैं, तो बिना चश्मे वाला आदमी जितना देख सकता है उतना ये भी देख पाए। तो बिना चश्मे वाले का जो नियर पॉइंट होता है वो कितना होता है, माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। हम लोग का भी तो 25 सेंटीमीटर ही है नियर पॉइंट, तो ऐसा थोड़ी ना चश्मा लगा के उसे ज्यादा दिखा देंगे, हम लोग के बराबर ही लाएँगे। ठीक है, हम लोग से मतलब जिसको चश्मा नहीं लगा। ठीक है, तो नियर पॉइंट अगर ये डेटा नहीं भी दे रखा होता तो भी अपन यू की वैल्यू माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, मतलब अगर मैं बात करूँ तो v जो होगा वो माइनस नियर पॉइंट होगा और u की वैल्यू आप क्या पुट करोगे, माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर पुट करोगे हर क्वेश्चन में। अगर कुछ दे रखा है तो अलग बात, नहीं दे रखा है तो u की वैल्यू माइनस ट्वेंटी फाइव पुट करोगे, v माइनस का near point of that defected eye लिखोगे और f क्या हो जाएगा, यहाँ से फोकल लेंथ आ जाएगा। निकालते हैं दोस्त, तो यहाँ से one upon F is equal to one upon V minus one upon U, one upon F is equal to one upon V minus one upon U हो जाएगा।
यहां से आ जाएगा वन अपॉन पच्चीस और साठ का एलसीएम लोगे तो 120 भी नहीं आएगा, 180 भी नहीं आएगा, 300 आएगा जाके। सिक्स फाइव था तो यहाँ माइनस फाइव आएगा। ये माइनस माइनस क्या होता गया था, प्लस हो गया था। तो 25 से करोगे तो 4 जा पे तो 100 आता है और 3 12, तो यहाँ से आ जाएगा प्लस का 12। तो जो फोकल लेंथ आ जाएगी वो 300 बटा सात आ जाएगी। देखो अपने आप पॉजिटिव आ। तो पावर की बात करेंगे तो 100 अपॉन तीन सौ बटा सात कर दोगे तो पावर ऑफ Lens कितनी आ जाएगी, प्लस का सेवन बाय थ्री आ जाएगी। तो प्लस का सात बटा तीन डायप्टर का अगर आप Lens यूज करोगे इतनी पावर का, तब जाके काम चलेगा। <clears throat> अब अगला जो डिफेक्ट होता है डिफेक्ट नंबर थ्री, उसे कहते हैं प्रेसबायोपिया। प्रेसबायोपिया क्या होता है, ये कुछ लोग होते हैं जिनकी जनरली ओल्ड एज में ये प्रॉब्लम आती है प्रेसबायोपिया की, कि ना दूर का दिखता है ना पास का दिखता है, ठीक है। मतलब बीच की कुछ सर्टेन रेंज होती है जिसको क्लियरली देख पा रहे होते हैं, दूर का भी नहीं देख पा रहे होते हैं अच्छे से, बहुत दूर का और बहुत पास के भी ऑब्जेक्ट, मतलब इन्हें मायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया दोनों ही होता है। तो इनके लिए क्या करते हैं बच्चा पार्टी, दो Lens लगाते हैं। कुछ लोगों के चश्मे तुमने देखे होंगे, कुछ लोगों के चश्मे तुमने देखे होंगे जनरली बूढ़े लोगों के, वो कुछ इस तरीके के होते हैं। तो बेसिकली क्या होता है, ये वाला पार्ट जो होता है रीडिंग के लिए यूज करते हैं और ऊपर वाला दूर देखने के लिए। मतलब बेसिकली जब वो बना रहे होते हैं तो ये वाला जो होता है पास का देखने के लिए लगाते हैं, मतलब यहाँ ये तो कॉन्वेक्स Lens का पार्ट होता है, ये जो छोटा वाला पार्ट होता है ये कॉन्वेक्स Lens, इसको रीडिंग के लिए करते हैं यूज, और ये वाला जो पार्ट होता है ये कनकेव होता है, ये दूर देखने के लिए देखते हैं। तो मैं देखा होगा बड़े लोगों के चश्मे में, बूढ़े लोगों के चश्मे में जनरली एक वो अलग सा स्फेरिकल देखता है, तो वो छोटे वाले जब पास का पढ़ना होता है तो पास लगा लेते हैं, ऐसे करके नाक पे चढ़ा लेते हैं। जब दूर देखना होता है तो नाक से उतार लेते हैं, फिर ऐसे देखते हैं।
अब आता है last defect of vision, that is astigmatism. तो जो आखिरी बीमारी होती है आंखों की वो होती है एस्टिग्मेटिज्म। इसमें क्या होता है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल को एक साथ फोकस करने में दिक्कत आती है। इसमें हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों को एक साथ नहीं देख पा रहे होते लोग, तो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल पे फोकस करने में जो दिक्कत आ रही होती है इस प्रॉब्लम को एस्टिग्मेटिज्म कहते हैं, ठीक है। तो इसके लिए क्या करते हैं, सिलेंड्रिकल लेंसेज यूज करते हैं, ऑर्थोगोनल डायरेक्शन, मतलब हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एक साथ नहीं देख पाते, और इस बीमारी को दूर करने के लिए क्या करते हैं, सिलेंड्रिकल यूज करते हैं। और इसके लिए क्या करते हैं, टू सेपरेट लेंसेज, एक ही चश्मे में दो सेपरेट लेंस बनाते हैं, और एस्टिग्मेटिज्म के लिए सिलेंड्रिकल लेंस करते हैं। कुछ एस्टिग्मेटिज्म जो होती है जनरली छोटे बच्चों में भी हो जाती है। कुछ लोगों को देखे होंगे जिनका चश्मा बहुत मोटा होता है, थिक होता है, तुम देखोगे थोड़ा टेली, मतलब थोड़ा मोटा सा चश्मा लगाते हैं कुछ लोग। आपकी क्लास में भी कोई होगा बच्चा, प्रॉब्लम होगी उसको, तो वो मोटा चश्मा, तो मोटे चश्मे का मतलब नहीं कि उसका पावर नंबर ज्यादा है, मोटा चश्मा मतलब वो सिलेंड्रिकल लेंस है। अब नेक्स्ट पार्ट ऑफ चैप्टर पे मूव करते हैं, दैट इज ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट। देखा जाए दोस्तों, दो मिनट रुकना, मैं बस एक घुट पानी पी के आया, पानी खत्म हो गया। लास्ट पार्ट है चैप्टर, पंद्रह मिनट में खत्म कर दूंगा।
हाँ, शुरू करें। चलो ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स की बात करते हैं। तो ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स देखो अपने सिलेबस में कौन-कौन से हैं, सिंपल माइक्रोस्कोप, कंपाउंड माइक्रोस्कोप और टेलीस्कोप। अब देखो किसी भी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट से भाई क्या करते हो, किसी भी ऑब्जेक्ट को मैग्नीफाई करते हो, बड़ा करके देखते हो। तो बेसिकली अगर मैं बात करूँ ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट की मैग्नीफिकेशन की, तो हम जो मैग्नीफिकेशन की बात कर रहे होते हैं, यहाँ पे बात कर रहे होते हैं एंगुलर मैग्नीफिकेशन की। किसकी बात करेंगे? एंगुलर मैग्नीफिकेशन की बात करेंगे। हाइट ऑफ इमेज और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट से हमें कोई मतलब नहीं होगा, हमें इस बात से मतलब होगा कौन ज्यादा एंगल सबटेंड कर रहा है, कौन बड़ा एंगल। ऐसा क्यों होता है? बिकॉज हमारी आँखें किसी भी ऑब्जेक्ट को जो देखती हैं, हमारे आँखों में जो विजन हो रहा होता है वो बेस्ड उसके एक्चुअल साइज की इमेज नहीं बन रही होती। हमारे यहाँ क्या बन रहा होता है, हमारी आँखों में हमेशा वो ऑब्जेक्ट जो एंगल सबटेंड कर रहा है, उसके करस्पॉन्डिंग उसकी आई इमेज बनती है। इसी बात का फायदा उठाते हुए अधिकतर लोग आगरा जाते हैं, ताजमहल के सामने ऐसे करके फोटो खिंचाते हैं और ताजमहल का जो टॉप है उसे पकड़ के दिखाते हैं। तो बेसिकली कर क्या होते हैं, कैमरे के बहुत क्लोज होते हैं, हाइट एंड डिस्टेंस तो पड़ा ही है, तो डिस्टेंस कम कर लेते हो तो आपकी इमेज, आपका जो इमेज एंगल सबटेंड हो रहा है आंखों पे बड़ा हो रहा है, और ताजमहल चूंकि बहुत दूर है पीछे है तो उसका छोटा सा हो रहा है। बिल्कुल ही ताजमहल की दीवार से लग के ऐसे करके देखो ना, फिर फोटो खींचो ऐसी नहीं है। तो समझ में आ रही है? तो इस बात का फायदा क्यों उठाते हैं, बिकॉज हमारी आंखों में जो भी इमेज बन रही होती है वो जो हमारे आंखों में किसी भी ऑब्जेक्ट का जो साइज होता है वो किस पे बनता है कि कितना एंगल सबटेंड कर रहा है। यही रीजन है कि छोटू से अपने चंदू मामा, चंदू मामा से मतलब चंदा मामा, मून, छोटू से हैं, लेकिन उनकी इमेज अगर तुम देखो रात को इतनी बड़ी बनती है, और दूर वाले तारे जो अपनी अर्थ से भी बहुत बड़े हैं और छोटू से चंदे मामा से तो बहुत तो हजारों गुना बड़े हैं, लेकिन वो तारा बहुत छोटा सा दिखता है बिकॉज बहुत डिस्टेंस पे है, तो वो एंगल सबटेंड उतना ही छोटा कर रहा है। तो हमारी, हम लोग जो कुछ भी देख रहे हैं, जो हमारे आंखों में उसका साइज, जो हमारा एक परसेप्शन क्रिएट हो रहा है साइज का, परसेप्शन समझना बच्चा पार्टी में अगेन वर्ड, परसेप्शन क्रिएट होता है साइज का, वो इस पे होता है कि वो कितना एंगल सबटेंड कर रहा है आंखों पे, आंखों पे कितना एंगल सबटेंड कर रहा है, इस बात पे डिपेंड करता है। ठीक है, तो जो हमें दिख रहा होता है वो बेसिकली हम उसके मैग्निफिकेशन की जो बात करते हैं वो एंगल सबटेंडेड के टर्म में ही बात करेंगे। इसलिए जो भी ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट पढ़ेंगे वहां पे जो भी मैग्निफिकेशन होगा वो कैसा होगा बच्चा पार्टी, एंगुलर मैग्निफिकेशन। मैग्निफिकेशन जो होगा वो कैसा होगा, एंगुलर मैग्निफिकेशन होगा। मतलब जो मैग्निफिकेशन की बात करेंगे वो क्या होगा, theta of image upon theta of object. Magnification पूरे ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट में, पूरे ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट के लिए जो मैग्निफिकेशन की बात करेंगे वो क्या बात करेंगे, theta of image upon theta of object. ये तक क्लियर हुआ, यहां तक आप सभी लोगों को सारी बातें क्लियर है तो थम्स अप दे दो, फिर आगे बढ़ते हैं। कहाँ गए दोस्तों?
हम्म। तो आप सबसे पहले बात करते हैं सिंपल माइक्रोस्कोप। ये जो है आपका सिंपल माइक्रोस्कोप, तो बिना कोई माइक्रोस्कोप लगाए ना सिंपल ना कंपाउंड, अपनी आँखें किसी भी ऑब्जेक्ट का जो मैक्सिमम साइज देख सकती हैं वो कब देखेंगी? जब वो उसके नियर पॉइंट पे देखे, जब वो उसके नियर पॉइंट पे रखा हो। एग्जाम्पल के तौर पे मैं किसकी बात करता हूँ, size of this adapter, white colour का बैकग्राउंड में छुप जाएगा। फोन का साइज की बात करता हूँ, ये मेरा फोन है, फोन को मैं बिल्कुल कैमरे के सामने ले आता हूँ, क्या इसका साइज बहुत बड़ा दिख रहा है? और पास ले आऊँ, ये देखो और पास में आ गए, क्या बिल्कुल सिर्फ फोन ही फोन दिख रहा है? मतलब तुम्हें दिख रहा होगा इनफाइनाइट साइज का फोन है। जैसे जैसे मैं दूर लेता जाऊँगा तुम देखोगे इसका साइज क्या होता जा रहा है, छोटा होता जा रहा है। दूर लेता जा रहा हूं इसका साइज क्या हो रहा है, छोटा जा रहा है। तो इस फोन को ही जो आप देख पा रहे हो बिना किसी इंस्ट्रूमेंट के जो मैक्सिमम जो बड़ा देख सकते हो कब देख सकते हो? ऐसे तो मुँह पे लगा दोगे तो क्लियर इमेज नहीं बनेगी। जहाँ पे आप clear image, well focused clear image देख पाते हो, नियर पॉइंट that is 25 centimetre. तो जो 25 सेंटीमीटर पे होगा तो किसी ऑब्जेक्ट को आप क्लियरली देख पाते हो। तो उस नियर पॉइंट के करस्पॉन्डिंग जो इसका साइज होता है वो इसका मैक्सिमम साइज होता है विदाउट एनी इंस्ट्रूमेंट। तो जो थीटा ऑफ ऑब्जेक्ट लेंगे इस मैग्निफिकेशन में वो क्या लेते हैं, विदाउट एनी इंस्ट्रूमेंट लेते हैं, ठीक है। अब आपने क्या किया, एक इंस्ट्रूमेंट लगा दिया, ठीक है, सिंपल माइक्रोस्कोप। सिंपल माइक्रोस्कोप में ऑब्जेक्ट हमेशा क्या रखते हैं, ऑब्जेक्ट जो प्लेस करते हैं वो विद इन फोकस लगते हैं। ऑब्जेक्ट प्लेस, जिस ऑब्जेक्ट को माइक्रोस्कोप के अंदर सिंपल, सिंपल माइक्रोस्कोप सिंपल एक Lens, जो आज ज्योमेट्री बॉक्स में पहले नहीं मिलता था एक सिंगल सा Lens, स्केल में भी छोटा सा Lens होता था, लंबा ज्यादा करके देखते, एक सिंगल Lens जो होता है भाई इस तरीके का सर्च वाला Lens, इसको सिंपल माइक्रोस्कोप कहते हैं। तो इससे अगर किसी ऑब्जेक्ट को देखना, object placed within pole and focus, pole and focus के बीच में रख के ही इसकी इमेज बना के देखी जाती है। और एक सिंपल माइक्रोस्कोप के केस में जो मैग्निफिकेशन आता है वो डी बाय यू आता है, ठीक है। एक मिनट रुकना, एक मिनट रुकना बच्चा पार्टी, इस चीज को सबको क्लियर कर रहा हूं, ठीक है। अब देखो एग्जाम में जो क्वेश्चन आएगा वो सिर्फ मैग्निफिकेशन पूछेगा। अब मैग्निफिकेशन के हमेशा दो केसेस होते हैं। पहला होता है नियर पॉइंट एडजस्टमेंट, नियर पॉइंट एडजस्टमेंट क्या होता है, इसमें फाइनल इमेज जो होती है, final image at infinity, infinity पे फाइनल इमेज बनती है, आँखें लीस्ट स्ट्रेन्ड होती है, इस केस में मैग्निफिकेशन डी बाई। तो सबसे पहला आता है, अगर बच्चा पार्टी मैग्निफिकेशन की बात करूं तो मैग्निफिकेशन के हर इंस्ट्रूमेंट के लिए दो फॉर्मूले बनेंगे। तो इसके लिए जो पहला है वो नियर पॉइंट एडजस्टमेंट के करस्पॉन्डिंग है, डी बाई यू। डी क्या है, नियर पॉइंट और, अ, एडजस्टमेंट, और यू क्या है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। यू क्या है, ऑब्जेक्ट कितनी दूरी पे रखा है, डी बाई यू लिख देंगे, क्या आ जाएगा नियर पॉइंट एडजस्टमेंट के केस में मैग्निफिकेशन। सेकेंड आता है, सॉरी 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 सॉरी, इसे नियर नहीं, इसे नॉर्मल एडजस्टमेंट कहते हैं। इस एडजस्टमेंट का नाम होता है नॉर्मल एडजस्टमेंट। दूसरा आता है नियर पॉइंट एडजस्टमेंट। इसमें final image at v is equal to near point, final image D पे बनती है, नियर पॉइंट पे बनती है। इस केस में आँखें जो होती हैं आपकी मैक्सिमम स्ट्रेन्ड रहती हैं, और इस केस में मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला जो आता है वो कितना आता है, सिंपल माइक्रोस्कोप के लिए one plus D by U आएगा। मैग्निफिकेशन क्या आएगा, one plus D by U आएगा। क्लियर है? तो समझना बच्चा पार्टी, सिंपल माइक्रोस्कोप में मैग्निफिकेशन के दो फॉर्मूले डी बाई यू और one plus D by U. D by U किसमें होता है, नॉर्मल एडजस्टमेंट होता है। नॉर्मल एडजस्टमेंट में फाइनल इमेज कहाँ बनी होती है, इन्फिनिटी पे बनी होती है। आँखें लीस्ट स्ट्रेन्ड, मतलब आँखों को कोई समस्या कोई दिक्कत नहीं हो रही, लेकिन मैग्निफिकेशन थोड़ा कम मिलता है। लेकिन मैग्निफिकेशन को मैक्सिमाइज करना तो फाइनल इमेज नियर पॉइंट पे बनानी पड़ती है। इस एडजस्टमेंट को नियर पॉइंट एडजस्टमेंट कहते हैं और इसमें magnification one plus D by U है। तीसरा सवाल जो पूछा जाएगा वो ये पूछा जा सकता है कि ऑब्जेक्ट को कहाँ रखते हैं। कभी भी सिंपल माइक्रोस्कोप को यूज करना है तो ऑब्जेक्ट को पोल और फोकस के बीच में रखोगे, इसके अलावा कोई क्वेश्चन नहीं बन सकता। क्वेश्चन कर लेते हैं, देखते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है। लीस्ट डिस्टेंस ऑफ विजन दे रखा है 25 centimetre. What will the magnifying power of simple microscope of length, focal length दे रखा है 5 centimetre. If final image is formed at minimum distance of distance, एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, नॉर्मल एडजस्टमेंट के केस में मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला डी बाय एफ आता है और इस केस में one plus D by F आता है, फोकल लेंथ के नाम। डी बाई यू क्या होता है, इन जनरल होता है। सही करने दो मुझे। तो नॉर्मल एडजस्टमेंट में मैग्निफिकेशन डी बाई एफ आता है और नियर पॉइंट में one plus D by F आता है। अब ठीक है, तो नॉर्मल एडजस्टमेंट में आपका डी बाई एफ और नियर पॉइंट में वन प्लस डी बाई एफ। अगर final image least distant of vision पे बात कर रहे हैं, मतलब नियर पॉइंट एडजस्टमेंट है, मतलब मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला यूज क्या करेंगे, one plus D by F करेंगे, बिकॉज फाइनल इमेज कहाँ बन रही है, least distant of least minimum distance of distant vision पे बन रही है। तो इसमें वैल्यू पुट कर देंगे, वन प्लस डी का क्या होता है ट्वेंटी फाइव, फोकल लेंथ कितनी दे रखी है पाँच दे रखी है, कट जाएगा तो आंसर आ जाएगा one plus five that is equal to six. तो मैग्निफिकेशन इस केस में कितना मिल रहा है सिक्स। सिंपल फॉर्मूला बेस्ड सवाल आते हैं, सिर्फ यही दो फॉर्मूला है, डी बाय एफ नॉर्मल में, one plus D by F near point. और अगर ये पूछ दे ऑब्जेक्ट कहाँ रखते हैं तो पोल और फोकस के बीच में। इसके अलावा सिंपल माइक्रोस्कोप में कुछ पूछा नहीं जाएगा। अब बात करते हैं कंपाउंड माइक्रोस्कोप। अब कंपाउंड में क्या करते हैं, तुम्हें और बड़ा करके देखना है। भाई सिंपल माइक्रोस्कोप से छोटी मोटी चीजें देख सकते हो, लेकिन बहुत छोटी सी चीजें जो होती है, बहुत माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, उनको देखने के लिए मैग्निफिकेशन ज्यादा चाहिए होता है। तो और मैग्निफिकेशन यूज बना क्रिएट करने के लिए दो लेंसेज यूज किए जाते हैं। एक ऑब्जेक्ट साइज साइड पे जो लेंस होता है उसे ऑब्जेक्टिव लेंस कहते हैं, और जो इमेज साइज पे साइड पे जो लेंस होता है उसे आईपीस लेंस कहते हैं। मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला इस केस में आ जाता है magnification of objective into eyepiece हो जाता है। दो लेंस है, दोनों का मैग्निफिकेशन मल्टीप्लाई होता है, magnification of objective into eyepiece. ये सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है कंपाउंड माइक्रोस्कोप, ठीक है। अब मैग्निफिकेशन का जो फॉर्मूला है, ऑब्जेक्टिव का मैग्निफिकेशन कितना होता है, हमेशा ये एक सिंपल लेंस, जैसे अपन लेंस पढ़ रहे थे वैसा बिहेव करता है, तो इसका magnification V naught upon U naught आ जाता है। नॉर्मल एडजस्टमेंट में ये वाला देखो, ये वाला जो आई के पास होता है ये एक सिंपल माइक्रोस्कोप जैसा बिहेव करता है, और सिंपल माइक्रोस्कोप के आगे एक सिंपल Lens और लगा दोगे तो जनरली किसी भी Lens का मैग्निफिकेशन we by you लिखते थे, V naught by U naught, वो क्या बता रहा है ऑब्जेक्टिव, तो V by U, V O और यू ए क्या है ऑब्जेक्टिव और आईपीस के लिए वी और यू की डिस्टेंस है। V by U into D by F E कर दोगे तो नॉर्मल एडजस्टमेंट में आ जाएगा। वहीं अगर नियर पॉइंट एडजस्टमेंट हो जाएगा तो नियर पॉइंट एडजस्टमेंट में मैग्निफिकेशन ऑफ आईपीस कितना हो जाएगा, one plus D by E, one plus D by F E. इसे V naught upon U naught से मल्टीप्लाई कर दोगे तो टोटल मैग्निफिकेशन ऑफ कंपाउंड। अगली चीज पूछी जाती है लेंथ ऑफ टेलीस्कोप। अगर नॉर्मल एडजस्टमेंट है तो V naught plus F E हो जाता है और नॉर्मल नियर पॉइंट एडजस्टमेंट में V naught plus U E हो जाता है आपकी लेंथ ऑफ टेलीस्कोप। क्वेश्चन करते हैं, ज्यादा समझ में आएगा। Magnifying power of objective of a compound microscope is 7। Objective का माइक्रोस्कोप का मैग्नीफाइंग पावर 7 है। Magnifying power, total magnifying power 35 है। तो आईपीस का पूछा तो हमें पता है मैग्नीफिकेशन का फॉर्मूला क्या होता है, magnification of objective into eyepiece. बहुत सिंपल सवाल आते हैं, मतलब इससे सिंपल सवाल पूरी Optics में कहीं नहीं आते। स्ट्रेट फॉर्मूला लगाया, ये आपको 35 दे रखा है, ऑब्जेक्टिव का 7 दे रखा है, आईपीस का पूछा है, 7 से काट दोगे 5, तो मैग्नीफिकेशन ऑफ आईपीस कितना आ गया 5। इससे लल्लू पल्लू सवाल मिलेंगे कहीं तुम्हें? हाँ, डी का वैल्यू हमेशा माइनस ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर लेगा। अब नेक्स्ट जो इंस्ट्रूमेंट आता है अपने पास वो आता है टेलीस्कोप। तो टेलीस्कोप के लिए भी मैग्नीफिकेशन की बात करेंगे। दो तरीके के मैग्नीफिकेशन होते हैं, नॉर्मल और नियर पॉइंट। तो समझना बच्चा पार्टी, जनरली मैग्नीफिकेशन क्या होता है, माइनस का F naught upon U telescope के लिए, ठीक है। तो मैग्नीफिकेशन नॉर्मल एडजस्टमेंट में मैग्नीफिकेशन का फॉर्मूला माइनस का F naught upon F E, और लेंथ ऑफ टेलीस्कोप का formula focal length of objective plus focal length of eyepiece, ठीक है। जनरली क्वेश्चन नॉर्मल एडजस्टमेंट और नियर पॉइंट एडजस्टमेंट के लिए आएगा। नॉर्मल एडजस्टमेंट मैग्नीफिकेशन माइनस का F naught upon F E. अगर नहीं, कुछ भी नहीं दे रखा है कि नॉर्मल है या नियर, मेंशन नहीं है क्वेश्चन में, तो भी तुम क्या मानोगे, नॉर्मल एडजस्टमेंट ही मानोगे। अगर कुछ नहीं मेंशन है तो ये मानोगे, अगर दे दिया है नियर पॉइंट तभी ये लोगे। तो मैग्नीफिकेशन का formula focal length of objective upon eyepiece minus times focal length of objective upon focal length of eyepiece magnification होता है, ठीक है। लेंथ क्या होती है, focal length of objective plus focal length of eyepiece हो जाती है नॉर्मल। वहीं अगर नियर पॉइंट एडजस्टमेंट की बात करें तो माइनस का F naught F upon F E तो था ही, into one plus D by F E और ऐड आ जाता है, ठीक है। तो माइनस का F naught upon F E into one plus D by F E नहीं आएगा, ये, ये एफ ई बाई डी आता है शायद, ठीक है।
तो अगर मैं नियर पॉइंट एडजस्टमेंट की बात करूं तो माइनस का F naught upon F E into one plus F E by D will be the final answer. तो F naught plus U E कर देंगे तो length of the microscope. Total length, length क्या होती है? Lens ऑब्जेक्टिव और आईपीस Lens के बीच की जो डिस्टेंस होती है उसे लेंथ ऑफ टेलीस्कोप कहते हैं। तो लेंथ ऑफ टेलीस्कोप का फॉर्मूला ये हो जाता है और मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला ये हो जाता है। Let me check the magnification formula, otherwise मैंने तो लिखा तो ठीक ही होगा ना। माइनस का F naught upon F E into one minus F E by D into ये आ जाता है, माइनस का एफ ई बाई डी आता है, माइनस का F naught upon F E into one minus F E by D is the near point adjustment में मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला होता है। कुछ सवाल होते हैं, करते हैं। ऑब्जेक्टिव और आईपीस के दे रखे हैं, तो ऑब्जेक्टिव का फोकल लेंथ आपको 100 सेंटीमीटर दे रखा है, आईपीस का कितना दे रखा है, 10 सेंटीमीटर दे रखा है। Final image is formed at the least distance, मतलब नियर पॉइंट एडजस्टमेंट की बात कर रहा है, मैग्नीफाइंग पावर पूछा है, तो मैग्नीफाइंग पावर का फॉर्मूला इसलिए minus of F naught, least distance of distinct vision पर लिखा है, मतलब नियर पॉइंट एडजस्टमेंट की बात कर रहा है, तो 1 minus F E by D ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे, बस वैल्यू ही तो पुट करनी है। Minus times 100 upon focal length of eyepiece 10, 1 minus focal length of eyepiece कितना है 10, डी कितना है 25, तो माइनस का 10 इंटू 1 माइनस, तो 25 माइनस 10 कर दोगे कितना आ जाएगा 15, 15 बटा 25, 5 से काट दो 3, 5 जा 5 से काट दो 2, मैग्निफिकेशन आ गया माइनस। अरे यार सही तो कर रहा था मैं, छी ठीक लिखा था बेटा, 1 plus F E by D ही होता है, वो माइनस नहीं होता है, क्योंकि ज़्यादा मिलेगा ना तो 1 प्लस ही आएगा। तो 25 प्लस 10 35 बाई 25 आ जाएगा, 5 से काट देंगे, 5 7 जा, 5 5 जा, 5 2 जा, तो मैग्निफिकेशन आ गया माइनस का 14। माइनस क्या बता रहा है इन्वर्टेड, और 14 क्या बता रहा है मैग्नीट्यूड, तो 14 गुना मैग्नीफाइड इमेज बनेगी, दैट इज ऑप्शन नंबर 3। तो फॉर्मूला भी क्लियर हो गया, प्लस का एफ ई बाई डी ही होता है।
फॉर्मूले में करेक्शन कर लेना, प्लस होता है, जो पहले लिखा था वही सही था। वो पता नहीं मेरे दिमाग में क्या आया, गूगल पे चेक कर लेता हूँ, पहला ही फॉर्मूला मैंने देखा, लिख दिया माइनस, वो गलत था, पता नहीं कौन होशियार आदमी है। चलो एक सवाल और करते हैं। ट्यूब लेंथ दे रखी है एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप की 105 सेंटीमीटर, तो length of telescope F naught plus F E होता है। Magnifying power is 20 normal setting, normal मतलब नॉर्मल सेटिंग में length of telescope F naught plus F E होता है, और मैग्नीफाइंग पावर क्या दे रखा है 20। भाई भले ही 20 दे रखा है, हमें मालूम है इन्वर्टेड इमेज ही बनाता है टेलीस्कोप एस्ट्रोनॉमिकल, तो माइनस ट्वेंटी होगा, जिसकी वैल्यू माइनस का F naught upon F E के बराबर होगी। तो focal length of objective minus minus cut जाएगा, कितना आ जाएगा 20 टाइम्स एफ ई। तो लेंथ कितनी है 105, फोकल लेंथ ऑफ ऑब्जेक्टिव की जगह 20 times focal length of eyepiece लिख देते हैं, plus focal length of eyepiece. तो 105 is equal to 21 times focal length of eyepiece है। फोकल लेंथ ऑफ आईपीस कितना है 105 बटा इक्कीस, पाँच आ जाएगा। तो फोकल लेंथ ऑफ ऑब्जेक्टिव कितना हो जाएगा 20 इंटू फाइव हंड्रेड हो जाएगा। <clears throat> ऑब्जेक्टिव का फोकल लेंथ पूछा ये, तो ये कितना आ जाएगा option number 1। Thank you, that's all for today from my side. Tata bye bye, जय हिंद। T dot me slash physics okay, इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, यहीं पे आपको क्या मिलेंगे, लेक्चर्स के नोट्स मिलेंगे। देखिए मैं आपके सामने इस नोट्स को क्या करता हूँ, आपके सामने ही डाल देता हूँ। Export all complete geometrical optics, best और कॉन्साइज नोट्स है, कंप्लीट Optics नोट्स, Optics के कंप्लीट नोट्स मैंने आपको यहाँ पे भेज दिए। डीपीपी आपको 1-2 घंटे के अंदर दे दूंगा, कॉल कर लेंगे। कल से नया चैप्टर अपन शुरू करने वाले हैं। टाटा बाबा, जय हिंद, गॉड ब्लेस you. Please अगर लेक्चर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब।